Hello guys, how are you all, कैसे हैं आप सब? आज की क्लास में हम लोग modern indian history को कवर करेंगे। modern indian history जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, जिसमें से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस यूपीएससी, सीएससी या किसी भी गवर्नमेंट सर्विसेज के एग्जाम में आते हैं। आज इसे हम लोग बहुत ईजी तरीके से, बहुत you know आसान तरीके से समझेंगे। तो आज की क्लास में क्या-क्या होने वाला है एक झलक से देख लेते हैं। देखिए, मैं आपको इसमें कंप्लीट modern indian history बता रही हूँ। इसमें मैं शुरुआत से आपको बताऊंगी कि किस तरीके से यूरोपियंस इंडिया में आए और उनके बीच में आपस में किस तरह से पहले लड़ाइयाँ हुई, क्योंकि सारे यूरोपियन जो कंट्रीज हैं उन लोगों ने इंडिया के साथ व्यापार करने की कोशिश की और मोनोपोली के लिए उनकी लड़ाई हुई। तो आपस में जब फ्रेंच, डच, इंग्लिश, पोर्तुगीज ये सब लड़ रहे हैं तो वो अपने डोमिनेशन के लिए पावर स्ट्रगल कर रहे हैं ताकि उनकी अपनी मोनोपोली इंडिया में हो सके। लेकिन दूसरी तरफ जब ये भारत में आते हैं तो भारत के राजाओं से भी इनकी लड़ाई होती है, जिसमें मराठास, मैसूर, बंगाल सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो शुरुआत जो है इनकी हम लोग बंगाल से करेंगे, क्योंकि जब इनको बंगाल में पावर मिल गई उसके बाद इन्होंने आगे की अपनी जो कार्यवाही है उसे आगे बढ़ाया। तो आज हम लोग बंगाल से शुरू करेंगे और देखेंगे कि बंगाल से आगे ये लोग कैसे जो है पूरे इंडिया को जीतते चले जाएंगे। इसके अंतर्गत हम लोग battle of Plassey, battle of Buxar और इसके अलावा Anglo Mysore war, Anglo Maratha war और फिर हम लोग जो है एंग्लो सिख वॉर, ठीक है, एंग्लो अफगान वॉर, ये सब कवर करेंगे। ठीक है, ये सारे के सारे जो पार्ट हैं, ये सारा हमारा कंटेंट है जो कि कवर होने वाला है। इसके अंतर्गत आप ये देख सकते हैं कि सारी जो इंपॉर्टेंट ट्रीटीज हैं वो भी हम लोग कवर करेंगे, इससे जुड़े हुए जो क्वेश्चंस आए हैं वो भी हम कवर करेंगे। पंजाब के बारे में हम बात करेंगे, राजा रंजीत सिंह के बारे में भी हम बात करेंगे। इसके अलावा हम आसपास के पड़ोसी देशों में जो अफगानियों के साथ इन्होंने किया, जो बर्मा में इन्होंने किया, वो सब हम लोग कवर करेंगे। तो आप ये कह सकते हो कि ये एक कंप्लीट जो मैराथन है, ये एक अगर पूरा वीडियो आप ध्यान से देख लो तो आपकी सारी चीज़ें जो भी modern indian history से रिलेटेड हैं ये सब कवर हो जाएंगी। मतलब एक सीक्वेंस में पूरी modern indian history आपकी कवर हो जाएगी और सारा आपका जो नोट्स का पार्ट है वो भी प्रिपेयर हो जाएगा। और आज के मैराथन में हम लोग जो बात करने वाले हैं ये वो बात है जिसको आप लोग क्या कहते हो, कंपनी रूल, एक तरीके से क्राउन रूल जो कि रिवोल्ट ऑफ 1857 के बाद हुआ, उसे मैं एट अ ग्लांस आपको बताऊंगी, लेकिन उसको हम लोग फिर अगले संडे मैराथन में कवर करेंगे। तो बेसिकली होने क्या वाला है, हमारा आइडिया क्या है कि हम लोग जो है मैराथन सीरीज के द्वारा पूरे कॉन्सेप्ट को क्लियर करें। लेकिन जब हम ये कहते हैं कि हम लोग modern indian history पढ़ रहे हैं तो हिस्ट्री में आप एक चीज़ देखते हैं कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस जो है एक बात की होती है। क्या है वो एक चीज़?
जिसको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। जब भी आप हिस्ट्री पढ़ोगे तो उस चीज़ को लेकर के बार बार स्टूडेंट्स भी परेशान होते हैं और बार बार उस चीज़ को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। क्या है वो? Who will tell me? Yes, good evening guys, good evening. कैसे हैं आप सब? तो जैसे कि आप जानते हैं कि ये लाइव क्लास है और लाइव क्लास का मज़ा तब है जब आप इसे लाइक और शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपने साथ जोड़ लें, राइट? तभी तो इसका मज़ा है। तो फिर फटाफट से इसको लाइक और शेयर कर दीजिए। और मैं आपको बता दूं गाइस कि हमारा जो पेड बैच है, अगर आप उसे लेना चाहते हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं ये कोड वाई डबल सिक्स ज़ीरो। इससे भी आपको सेवेंटी फाइव परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। इसके अब, अब, अब मतलब डबल वैलिडिटी के डिस्काउंट्स भी हैं और भी बहुत सारे ऑफर्स हैं लिमिटेड टाइम के लिए। तो दो साल की वैलिडिटी के साथ सभी जो बैचेस हैं अवेलेबल हैं। बट आई सजेस्ट कि आप महापैक लें, क्योंकि वाई डबल सिक्स ज़ीरो के कोड से अगर आप महापैक लेते हैं तो मेरे अलावा आप अन्य सारे टीचर्स की क्लासेस को भी देख पाएंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों में, और हिंदी इंग्लिश दोनों में ही आपको नोट्स भी दिए जाते हैं। ठीक है, तो आप इस कोड को यूज़ कर सकते हैं और डिस्काउंट ले सकते हैं हमारे अड्डा के पेड यूपीएससी बैच में, upsc cse। ठीक है, सो, मैं यहाँ देख सकती हूँ कि हमारे कई सारे स्टूडेंट्स जुड़ चुके हैं। Thank you so much for coming guys. I hope आप लोग मेरी एनवायरनमेंट और ज्योग्राफी की जो सीरीज़ है वो भी देख रहे हैं और उसे पसंद कर रहे हैं, राइट? ठीक है, दैट्स ग्रेट। तो चलिए गाइस शुरू करें। और इसमें मेरा एक सवाल था, देखो हम लोग लाइव क्यों मिलते हैं, लाइव पढ़ने का मज़ा क्या है कि हम आपस में थोड़ी बातचीत भी करें, है ना, एक माहौल बना के पढ़े। ऐसा नहीं कि बस पढ़ रहे हैं, कुछ हमारा मुद्दा जो है वो डिस्कस होना चाहिए। आप क्या समझ पा रहे हो, आप कितना जान रहे हो, आपके क्या डाउट्स हैं, उसे अगर आप रियल टाइम बेसिस पर क्लियर नहीं कर पाए तो फिर क्या फ़ायदा लाइव क्लास का, है ना? कोई फ़ायदा है? कोई फ़ायदा नहीं है। तो मैंने जो है एक सवाल पूछा था कि भाई सबसे ज़्यादा तवज्जो किस चीज़ को दी जाती है, तो स्नेहा ने बताया है कि डेट्स और क्रोनोलॉजी को। डेट्स तो बहुत अच्छी बात है, बट क्रोनोलॉजी की एक प्रॉब्लम है जो कि कई सारी बुक्स में, स्पेशली एनसीईआरटी में हमें मिलती है, राइट? इसीलिए आज हम अपनी क्लास में डेट्स और क्रोनोलॉजी को इग्नोर नहीं करेंगे, उसको साथ में लेकर के चलेंगे। बट मुझे ये पता था कि आप लोग डेट्स बोलोगे, आप लोग बोलोगे कि हाँ भाई क्रोनोलॉजी बहुत ज़रूरी होती है, डेट्स बहुत ज़रूरी होती थी। I knew, मुझे मालूम था कि ये जो है एक आंसर आएगा। बट मैं आपको बता दूं कि हिस्ट्री जब आप पढ़ते हो तो हिस्ट्री में डेट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होती। राजा के नाम, इवेंट्स के नाम, जगह के नाम, डेट्स, कौन से तारीख को क्या हुआ, ये तारीख पे तारीख नहीं, ये याद नहीं करनी है हिस्ट्री में। हिस्ट्री क्या है? हिस्ट्री एक जो है ना स्टोरी है, आपके देश की कहानी है। जब आप वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ते हो तो आप वो दुनिया की कहानी पढ़ते हो, स्टोरी।
अब आप ये समझो कि एक आईएएस ऑफिसर है, ठीक है, आईएएस ऑफिसर मतलब इंडिया के एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने वाला ऑफिसर। अब एक ऑफिसर अगर अपने देश को ही नहीं जानता तो वो कैसे चलाएगा उसे, है ना। अगर आप एक डीएम हो और आप जानते ही नहीं कि भाई आपका देश क्या है, आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है, आपके लोग क्या है, तो आप उन्हें कैसे चलाओगे? तो उन्हें चलाने के लिए उन्हें जानना होगा। अब आप पहले बार किसी इंसान से मिलते हो, है ना, किसी इंसान से जब आप पहली बार मिलते हो तो आप क्या करते हो, आप उससे पूछते हो कि आप कहाँ रहते हो, ठीक है, आप कहाँ से आए हो। आप उनके पास्ट के बारे में थोड़ी चीज़ें जानने की कोशिश करते हो कि आपने कहाँ से पढ़ाई की है, क्या बैकग्राउंड है, राइट, थोड़ा बैकग्राउंड समझते हो। तो वैसे ही आपको अपने देश की कहानी सुनने के लिए इसके बैकग्राउंड को समझना पड़ेगा। और हम ये कहानी क्यों सुनते हैं, हम कोई भी कहानी क्यों सुनते हैं, क्योंकि कोई ना कोई मोरल होता है, है ना। हर एक स्टोरी की, हर एक कहानी का एक संदेश होता है। तो ये संदेश ही है जो हमारे आगे भविष्य का निर्माण करता है, इसीलिए हम लोग हिस्ट्री पढ़ते हैं। तो अब हम लोग जब शुरू करते हैं हिस्ट्री को पढ़ना तो बिल्कुल स्टार्टिंग से, बिल्कुल जीरो से शुरू करेंगे, ठीक है। अगर आपको बिल्कुल हिस्ट्री की कोई नॉलेज नहीं है तो फिर ये क्लास आपके लिए परफेक्ट है। और मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री अगर आपको मुश्किल लगती है तो आज से आपको ये बिल्कुल आसान लगने लगेगी। तो जब भी आप भारत का इतिहास पढ़ते हैं तो सबसे पहले तो समझो कि आप इतिहास पढ़ रहे हो तो पढ़ क्या रहे हो, हिस्ट्री पढ़ रहे हो। हिस्ट्री मतलब कि क्या, स्टोरी है। हिस्ट्री इज हाई स्टोरी। तो एक स्टोरी है जिसे आप बोल रहे हो हाई, आप उसे समझने की कोशिश कर रहे हो, यानी कि आप जानना चाह रहे हो कि पुराने समय में क्या हुआ। अब आप बोलोगे यार आज के समय में आज की बात करो, क्या पुरानी बातें कर रहे हो, क्या फ़ायदा पुरानी चीज़ों को जान करके, हम क्या करेंगे उसको जान करके। तो करेंगे ये कि आप अपने देश को समझेंगे कि आज आपका देश अगर ऐसा है तो क्यों है, ऐसा कैसे बन गया, है ना। आप जैसे आप चाहते हो ना कि मेरे पिता का ये नाम था, मेरे ग्रैंडफादर का ये नाम था, वो यहाँ रहते थे, उनका ये घर था, वो यहाँ से आए थे, वो ये काम करते थे। आप सुनते हो ना ये चीज़ें। तो जब आप देश को चलाओगे तो देश के बारे में भी ये जानना है। तो जब आप हिस्ट्री पढ़ते हो तो आपकी हिस्ट्री में दो पार्ट्स हैं। एक तो होती है भैया आपकी वर्ल्ड हिस्ट्री, ठीक है, जिसमें आप जो है दुनिया का पूरा इतिहास पढ़ते हो, विश्व इतिहास पढ़ते हो। तो जब विश्व की बात करते हैं तो विश्व के इतिहास में भी एंशिएंट, मिडिवल और मॉडर्न आता है, ठीक है। तो इसके अंदर जो है आपके सिलेबस में एंशिएंट वर्ल्ड हिस्ट्री नहीं है, मिडिवल वर्ल्ड हिस्ट्री नहीं है, लेकिन मॉडर्न वर्ल्ड हिस्ट्री है। कहाँ पे है? जीएस पेपर वन में। सिर्फ मेंस में ये आती है, प्रीलिम्स में ये नहीं आती है, ठीक है, सिर्फ मेंस में ये आती है। तो अब आप बोलोगे फिर तो इसको छोड़ सकते हैं, स्किप कर देंगे, मेंस जब आएगा तब देखा जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। आज जो आप मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पढ़ रहे हैं अपने देश की, वो बिल्कुल इसी मॉडर्न वर्ल्ड हिस्ट्री से कनेक्टेड है। इसीलिए मेरा पर्पज है कि मैं आपको मॉडर्न वर्ल्ड हिस्ट्री से कनेक्ट करके पढ़ाऊं, राइट। ऐसे आपको कोई नहीं पढ़ाएगा। आप मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की हजारों वीडियो देख लो यूट्यूब पे, आपको ऐसा कनेक्शन नहीं मिलेगा जो कि मॉडर्न वर्ल्ड हिस्ट्री से कनेक्ट करके आपको हिस्ट्री समझाए। यहीं से आपका बेस हो जाता है वीक।
है ना। आप पढ़ते हो एंग्लो फ्रेंच स्ट्रगल कि भाई एंग्लो फ्रेंच राइवलरी हो रही है, ब्रिटिशर्स और फ्रेंच लड़ रहे हैं, लेकिन वो क्यों लड़ रहे हैं? वो लड़ रहे हैं भारत में आकर के नहीं, वो तो पहले से ही दुनिया में लड़ते हुए चले आ रहे थे। इसीलिए treaty of Aix la Chapelle sign हुई। इसीलिए हम देखते हैं कि ऑस्ट्रियन वॉर ऑफ सक्सेशन में वो लोग एक दूसरे के खिलाफ थे। तो ऑस्ट्रियन वॉर ऑफ सक्सेशन क्या है? यूरोप में सेवन ईयर वॉर क्यों हुई? अमेरिका में वॉर क्यों हुई? वहां पे इंडिपेंडेंस की लड़ाई क्यों हुई? आप अमेरिकन इंडिपेंडेंस को नहीं समझते और आप भारत के इतिहास को और भारत की इंडिपेंडेंस को समझ रहे हो। मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में क्या कर रहे हो आप? आप दूसरी तरफ पढ़ते हो अपनी इंडियन हिस्ट्री, राइट। देखो किसी टॉपिक को समझ जाओगे ना अगर कि क्या कर रहे हो, क्यों पढ़ रहे हो, तो आपका पूरा कॉन्सेप्ट जो है ना आधे से ज्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल बेस से समझो चीज़ को, आपकी, आपकी फाउंडेशन बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए, ठीक है। और मेरा स्टाइल यही है कि मैं पहले बेस पे काम करती हूँ, फाउंडेशन हमारा स्ट्रांग हो जाता है, ऊपर की चीज़ें जो है ना आपको हर जगह मिल जाएगी, बुक में सब कुछ लिखा है, डेट लिखी हुई है, बातें लिखी हुई है, दुनिया भर की कहानियाँ हैं, हमें उससे मतलब नहीं है। क्वेश्चन जाओगे तो एमसीक्यू का क्वेश्चन बैंक मिल जाएगा, टेस्ट सीरीज फ्री के पड़े हुए हैं टेलीग्राम पे, कौन देख रहा है, इतना नहीं है टाइम। हमारा मेन है कि हम अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करें। जो यूपीएससी सीएसई का आइडिया है वो आपसे कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस पूछते हैं। तो आपकी जो इंडियन हिस्ट्री है उसके अंदर भी आपकी एंशिएंट हिस्ट्री है, फिर आपकी मिडिवल इंडियन हिस्ट्री है, फिर आपकी मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री है, राइट। तो आपकी जो मॉडर्न वर्ल्ड हिस्ट्री है ये आपकी डायरेक्टली कनेक्टेड है मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से। तो जब आप मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पढ़ते हो तो इसकी शुरुआत कहाँ से होगी, इसकी डेट क्या होगी? भाई जब हम लोग एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ते हैं तो हम लोग प्रागैतिहासिक काल यानी कि प्री हिस्ट्री से शुरू करते हैं, ठीक है। और प्री हिस्ट्री से पढ़ते पढ़ते हम लोग क्या करते हैं कि पूरा गुप्तास तक पढ़ते हैं। मेजर हमारा गुप्तास है लास्ट, उसके बाद हर्षवर्धन आए, और हर्षवर्धन को हम मानते हैं कि भाई वो आखिरी शासक थे जहां पर हमारी एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री को हम लोग खत्म कर देते हैं, ठीक है। हर्षवर्धन के बाद नॉर्थ इंडिया पूरा डिसइंटीग्रेट हो गया और फिर अरब कंक्वेस्ट ऑफ सिंध हुआ, और उसके बाद 712 एडी से लगभग हम लोग ये मानते हैं कि हमारी मिडिवल इंडियन हिस्ट्री शुरू हो जाती है, ठीक है। तो हम लोग जो है सेवेंथ सेंचुरी से मानते हैं कि मिडिवल इंडियन हिस्ट्री शुरू हो जाती है, लेकिन कहाँ पे ये खत्म होती है और कहाँ से मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री शुरू होती है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। तो मैं आपको बता दूं, डेट्स के चक्कर में अगर आप रहोगे तो हो जाओगे परेशान, क्योंकि डेट जो है, अब जब आप मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पढ़ोगे तो आपको डेट जो है मिडिवल इंडियन हिस्ट्री की देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि जब आप यूरोपियंस के बारे में पढ़ते हो तो आपको पता होगा कि यूरोपियंस जो है वो हमारे पास बहुत पहले ही आ चुके थे। 1498 में वास्को डिगामा पहले ही इंडिया आ चुका था, बाबर से भी पहले आ चुका था, बाबर तो 1526 में आए। तो उसके अंतर्गत बहुत सारी डिटेलिंग है। इसका मतलब ये है कि मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की कोई फिक्स डेट नहीं है कि आप कहाँ से इसको शुरू करोगे, क्योंकि ये एक ट्रांजिशन के साथ शुरू हुआ। तो इसीलिए एक ट्रांजिशनल पीरियड को जब तक आप नहीं समझोगे कि भाई कहाँ से ट्रांजिशन शुरू हुआ है, तब तक आप बात नहीं मानोगे कि क्या क्लियर है। और दूसरी चीज़ ये है कि भाई देखो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, मॉडर्न का मतलब क्या है? हम कहते हैं आधुनिक। आधुनिक मतलब क्या होता है? किसी को हम आधुनिक कब बोलते हैं? जब हम देखते हैं कि भाई वो पढ़ा लिखा है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में डेवलप्ड है, अच्छा पैसा कमा रहा है, अच्छी इकोनॉमी चल रही है, अच्छी पॉलिटी चल रही है, लोग बड़े सिविलाइज्ड हैं, ठीक है, सब कुछ बहुत बढ़िया हो रहा है, तो आप उसे कहते हो भैया मॉडर्न हिस्ट्री है। लेकिन इंडिया की मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में ऐसा कुछ नहीं हो रहा। हम लोग गुलामी कर रहे हैं, गुलामी कर रहे हैं और अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं। तो वो जो आज़ादी की लड़ाई है उसको आप आधुनिकता नहीं कह सकते, क्योंकि ना ही कोई इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रही है, ना ही कोई डेमोक्रेसी की बात चल रही है, तो आप कैसे उसको मॉडर्न कह रहे हो? तो बेसिकली होता क्या कि हमारा इतिहास जो है, इसके लिखने की जो पद्धति होती है उसको कहते हैं हिस्टीरियोग्राफी। तो हमारी हिस्टीरियोग्राफी बड़ी ही वेग है। मतलब हिस्टीरियोग्राफी का मतलब है इतिहास का जो लेखन है वो हमारे देश में कभी ठीक से हुआ नहीं, सीक्वेंस हमारा मेंटेन नहीं हुआ, क्योंकि हम लोग इंडिया में एंशिएंट टाइम से ही ओरल कल्चर को फॉलो करते थे। ठीक है, हमारे जो वेद भी हैं उनको लिखा नहीं गया था, उनको बोला गया था, सुना गया था, याद किया जाता था। वो एक वैदिक ट्रेडिशन जो है वो ओरल चैंटिंग ट्रेडिशन था। तो हम लोग ओरल लिटरेचर में विश्वास रखने वाले लोग हैं। हम लोग कहते हैं ना प्राण जाए पर वचन ना जाए, तो हम लोग वचन पे बहुत बिलीव करते थे। फिर मिडिवल इंडिया में क्या हुआ कि जब मिडिवल हिस्टोरियंस आए हमारे, तो उन्होंने थोड़ा लिखना शुरू किया क्योंकि उनको पैट्रोनेज मिल रहा था। तो बेसिकली जब आप देखोगे कि एंशिएंट टाइम में भी हर्षवर्धन है, उनकी अपनी बायोग्राफीज हैं, उस समय में भी आर्टिस्ट हैं, पोएट्स हैं, लेकिन सीक्वेंस में हिस्ट्री नहीं लिखी जा रही है। लेकिन आप बाद में आप ये देखोगे कि जब मुगल्स आ जा रहे हैं या उससे पहले दिल्ली सल्तनत के जब रूलर आ रहे हैं, तो बहुत सारे जो है अलग-अलग प्रकार के जो ये राजा हुआ करते थे, रूलर्स हुआ करते थे, वो पैट्रोनेज देते थे और लिखवाया करते थे कि तू भाई मेरी स्टोरी लिख। ठीक है, अलाउद्दीन खुद जो है बैठा है अलाउद्दीन खिलजी और कहता है कि अमीर खुसरो तुम मेरे बारे में सारी व्याख्या लिखो, ठीक है, मेरी कहानी लिखो और बताओ कि मैंने क्या क्या किया। तो इसका मतलब वो लोग क्या कर रहे हैं कि हिस्टोरियोग्राफी की शुरुआत कर रहे हैं। यहाँ से थोड़ा सा ना हमारा रिटर्न वाला काम शुरू हुआ और ये अभी भी कंसोलिडेटेड नहीं था। लेकिन जब यूरोपियंस इंडिया में आए तो इनको हर चीज़ ना लिखने की आदत है, ये लिख लिख करके चीज़ों को रखते हैं, डॉक्यूमेंटेशन लिख करके दो, ठीक है, लिख करके नहीं दोगे स्टैंप नहीं लगेगा तब तक वो चीज़ ऑफिशियल नहीं है, बोली हुई बात पे हमें कोई भरोसा नहीं है, हम नहीं मानते। वर्बल कम्युनिकेशन को ये लोग नहीं मानते थे। तो इसीलिए इन लोगों ने क्या किया, इंडिया में लिखने की शुरुआत की। अब जब ये लोग लिखने लग गए तो लिखता हुआ सीक्वेंस आया। अब देखो जो इंसान लिखेगा वो तो अपने हिसाब से लिखेगा, वो क्या बोलेगा, वो ये बोलेगा कि भैया जो समुद्रगुप्ता है ना वो नेपोलियन ऑफ इंडिया है। क्यों? क्योंकि ये लोग समुद्रगुप्ता को नहीं जानते हैं, ये लोग नेपोलियन को जानते हैं। तो ये लोग अपने हिसाब से, अपने माइंडसेट से हिंदी जो हमारी हिस्ट्री है उसको लिखेंगे और हमारे हिंदुस्तान को पढ़ेंगे। इसी कारण इसको पढ़ने के लिए जब आप मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री देखते हो तो कोई भी बुक उठा करके देख लो, सबसे पहली जो चीज़ आपको मिलेगी वो है approaches and sources to study the modern Indian history. मतलब कैसे आप आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ेंगे, क्या अप्रोच फॉलो करेंगे, किसके नज़रिए से पढ़ेंगे, आप इनके नज़रिए से पढ़ेंगे जो यूरोपियंस आए थे या भारतीय नज़रिए से पढ़ेंगे।
ठीक है, तो भैया इसके बहुत सारे अप्रोच हो गए। एक हो गया भाई ब्रिटिश अप्रोच, जो कहता है कि नहीं ब्रिटिशर्स भारत में आए तो बहुत सिविलाइज किया, बहुत अच्छा किया, उनका आना बहुत अच्छा रहा, वो इसलिए आए, ये किया वो किया, तो अपना वो गुणगान लिखेंगे, अपने नज़रिए से भारत को देखेंगे कि भारत में कास्ट सिस्टम था, भारत में सती प्रथा थी, भारत बहुत ख़राब था, भारत में पॉलिटिकल डिसयूनिटी थी, हमने उसको ठीक किया, हमने उनको पार्लियामेंट्री सिस्टम दिया, हमने उनको रेलवे टेलीग्राम ये वो सब कुछ दे दिया। ठीक है, ये हो गया भैया ब्रिटिश अप्रोच। इसी ब्रिटिश अप्रोच को फॉलो करने वाले जो राइटर्स हैं उनमें एक हैं जो कि बड़े फेमस हैं, जेम्स मिल। ये ब्रिटिश अप्रोच फॉलो करते थे। क्लास एट्थ की एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर वन, उसके सेकंड पेज पर आपको ये नाम देखने को मिलेगा, जेम्स मिल। ये क्या कहते थे कि भैया ये जो है बहुत अच्छा हुआ, इन्होंने कॉलोनाइज किया इंडिया को, तो इन्होंने इंडिया को सिविलाइज किया। और दूसरी तरफ बहुत सारे ऐसे हिस्टोरियंस हैं जो नेशनलिस्ट अप्रोच यानी इंडियन अप्रोच फॉलो करते हैं और जो कहते हैं कि भाई ऐसा नहीं है, हमारी मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में इनके आने की वजह से बहुत लॉस हुआ और हमारे देश में बहुत सारी उथल-पुथल जो है शुरू हो गई। ठीक है, ये आप पढ़ रहे हो तो आधुनिक भारत के इतिहास में कोई आधुनिकता तो पहली बात है नहीं, लेकिन हम पढ़ रहे हैं, नाम है, क्योंकि इन लोगों ने इसको आधुनिक इसीलिए बोल दिया क्योंकि ये लोग अपना यूरोपियन तरीका हिस्टोरियोग्राफी का फॉलो करते हैं, राइट। अब ये लोग जब लिख रहे हैं तो इनको जो जो चीज़ें जैसे जैसे मिलती गई ये लिखते गए। अब इसमें से कुछ ऐसे लोग थे जो बड़े समझदार किस्म के थे, वो भारत के संस्कृति से बहुत ज़्यादा प्रेरित थे और उसको पसंद करते थे और चाहते थे कि हम लोग इसके बारे में पढ़ें, ट्रांसलेशन करें, जो भी संस्कृत एंड पर्शियन लिटरेचर है। और कुछ ऐसे थे जो बोलते थे कि नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो इसीलिए हम लोग ये देखेंगे कि इसकी टाइमलाइन जो है वो कहाँ से शुरू हो रही है। देखो एकदम स्टार्ट करोगे तो 1498 से शुरू हो रही है, जब जो है वास्को डिगामा पहली बार इंडिया आया। ठीक है, ये पोर्तुगीज था, तो पुर्तगाल से ये आया। और जब आप लोग पोर्तुगीज के बारे में पढ़ते हो तो आपको पता होना चाहिए कि इनके तीन बहुत इंपॉर्टेंट गवर्नर्स थे जिन्होंने तीन-तीन साल के लिए ये लोग आते थे और अपनी कंडीशन को बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथन करते थे इंडिया में। तो आप सबसे पहले देखोगे कि सबसे पहले फ्रांसिस्को डी अल्मीडा आए। इन्होंने सबसे पहले जो है इंडिया में ब्लू वाटर पॉलिसी शुरू की कि भाई अगर जीतना है भारत को तो भारत के आसपास के पानी को जीतो, यानी ओशन को जीतो, और फिर उसके बाद जो है लैंड के ऊपर ध्यान दो, जमीन को जीतने के पीछे मत पागल बने रहो। पुराने राजा जो है ना जमीन के लिए लड़ते थे, तुम जमीन के लिए नहीं, तुम पानी के लिए लड़ो। Francisco de Almeida. उसके बाद आए अल्बुकर्क। अल्बुकर्क जो थे इन्होंने इस ब्लू वाटर पॉलिसी को थोड़ा और अच्छा किया और कहा कि इस पानी से अगर कोई गुजरेगा तो हमारे यहाँ से परमिशन लेकर के जाएगा। इन्होंने परमिट सिस्टम शुरू किया और गांव के अंदर जो भी गोवा और कैलिकट और साइड के जो भी गांव थे उनको जिन्होंने जिन जिन जगहों को इन्होंने कैप्चर किया वहां पे इन्होंने शुरू किया अपना खुद का विलेज एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक है, इसके बाद नीनो दी कुन्हा आए।
तो नीनो दी कुन्हा ने क्या किया, इन्होंने जाकर के हुगली नदी के किनारे चले गए बंगाल में और पहली बार सॉल्ट पर मोनोपोली की। हम लोग अंग्रेजों के बारे में पढ़ते हैं ना कि दांडी मार्च हुआ, नमक सत्याग्रह हुआ, वो सब तो बहुत बाद में हुआ, पहले इन लोगों ने पहले ही शुरू कर दिया था। सॉल्ट के ऊपर मोनोपोली करने की कोशिश की और बंगाल के कोस्ट को पूरा कवर करने की कोशिश की हुगली नदी के किनारे। यहाँ पर जब नीनो दी कुन्हा आ गए, यहाँ तक आते आते क्या हुआ, इनकी जो है लड़ाइयाँ शुरू हुई। क्यों? क्योंकि जब तक ये अपना काम आगे बढ़ा रहे हैं, दूसरी तरफ जो है मुगल भी बहुत स्ट्रांग होते चले जा रहे हैं। तो मुगलों के बारे में हम लोग कहाँ से पढ़ते हैं, हम लोग पढ़ते हैं 1526 से, बैटल ऑफ पानीपत, राइट। पहली बैटल जब पानीपत की होती है, तो पानीपत की पहली बैटल के साथ जो है मुगल्स आ गए, बाबर आ गए। अब जो है मुगल्स जब हैं धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं एक तरफ, तो जब बाबर आगे बढ़े, ठीक है, बाबर, हुमायूं, उनके टाइम तक तो सब कुछ चीज़ें जो है ओवरऑल ओके थी। आगे आकर के जब हम देखते हैं कि अकबर, जहांगीर, शाहजहां आए, वहां तक जाते जाते इनकी सिचुएशन जो है पोर्तुगीज की खराब हो गई। क्यों खराब हो गई? क्योंकि देखो क्या होता है ना, ऊपर जाना बहुत आसान है कि आप किसी जगह पर पहुंच जाओ, बट अपनी पोजीशन को मेंटेन करना बहुत मुश्किल होता है। तो ये बेचारे अपनी पोजीशन को मेंटेन कर नहीं पाए। शुरुआत में तो इन्होंने बहुत अच्छी लड़ाई की, लेकिन मुगलों की बढ़ती हुई पावर और दूसरी यूरोपियन पावर्स के सामने ये टिकेंगे नहीं। तो अब क्या होगा कि आप देखोगे फोर्टीन, अ, 1526 में ये लोग आ चुके हैं, मतलब कि मुगल्स के बारे में जो आप मिडिवल इंडियन हिस्ट्री में पढ़ते हो बेसिकली, उससे भी पहले से ही यूरोपियंस इंडिया में आ चुके थे, उनका दाखिला हो चुका था। लेकिन ये जो दाखिला है हमारे लिए बड़ा ही डॉर्मेंट है, कोई खास इसमें हमारे लिए इतना डेवलपमेंट नहीं हुआ, क्योंकि मेन जो डेवलपमेंट शुरू होता है इनका वो होता है जब ब्रिटिशर्स आ गए। इनके जो कंपटीशन में सबसे बड़ा इंसान खड़ी जो है खड़ा है वो ब्रिटिशर्स है, <coughs> ईस्ट इंडिया कंपनी। तो ब्रिटिशर्स की जब ईस्ट इंडिया कंपनी जो है इसकी शुरुआत हुई, इसको रॉयल चार्टर मिल गया क्वीन एलिजाबेथ वन से और ये लोग इंडिया आ गए, ठीक है, यहाँ तक भी सारी चीज़ें सही हैं। इनका क्लैश शुरू हुआ और अंत में ये हुआ कि शाहजहां ने पूरा ऑर्डर दे दिया कि इन लोगों को सबको निकालो और ख़त्म करो। फिर ये लोग सारे ख़त्म हो गए, यहाँ वहाँ चोरी चकारी करने लग गए, डाकू बन गए, समुद्री डाकू, और जैसे तैसे इनका काम चला। गोवा में इनका बेस था। इसके बाद फिर हम ये देखते हैं कि थोड़ी सी जो है कहानी आगे बढ़ी और उसके बाद जो है 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हो गई। औरंगजेब की मृत्यु के बाद पूरा जो ये मुगल एम्पायर है ये खत्म हो गया, ठीक है, इसका डी एंड शुरू होना स्टार्ट हो जाएगा। तो औरंगजेब की मृत्यु के बाद क्या होगा, 1707 में इंडिया पर बहुत सारे अटैक्स और इन्वेशन शुरू होंगे, जैसे नादिर शाह और अहमद शाह अब्दाली, इनका अटैक शुरू हुआ ईरानियन साइड से, जिसने एक्सपोज किया कि भैया भारत के अंदर कोई दम नहीं बचा है। पहले से ये लोग इतने एक्सपोज्ड नहीं थे, पहले से इनकी वीकनेस का पता था, पर अब ये लोग एक्सपोज हो गए और जैसे ही ये लोग एक्सपोज हो गए कि भाई ये लोग जो है बड़े कमज़ोर हैं, इसका फ़ायदा उठाया ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने।
कि यार नादिर शाह, अहमद शाह अब्दाली, ये लोग जो है आते हैं, इनको लूट के चले जाते हैं, ये लोग कुछ कर नहीं पाते हैं, इनके राजाओं को बंदी बना देते हैं, है ना। तो इनका कोई ज़्यादा मतलब दबदबा है नहीं मुगलों का। ये ऊपर ऊपर से लगता है कि हाँ राजा है, ये है, वो है, ऊपर से है बस सारी कहानी। तो इन्होंने इस चीज़ का फ़ायदा उठाया। और औरंगजेब के बाद जो लेटर मुगल्स आए, उन्होंने एक एक करके बहुत सारी गलतियां की। सबसे पहले तो अपने आप में इनका जो है एक समझदारी होती है कि भाई शासन को चलाना है, मनसबदारों को कंट्रोल करना है, ज़मींदारों को कंट्रोल करना है, कोई विदेशी आकर के आपके कोस्टल एरिया को घेरे जा रहा है उसको कंट्रोल करना है। पहले ये होता है ना दिमाग, ये इन लोगों ने नहीं सोचा। इनके अंदर क्या प्रॉब्लम थी कि लेटर मुगल्स बड़े वीक थे और लेटर मुगल्स ने सारी जो है लुटिया डुबा दी। और उसके बाद फिर जो है आप ये देखते हैं कि हमारी पूरी मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का जो आधुनिक भारत है उसका इतिहास शुरू होता है। तो बेसिकली हो क्या रहा है कि जब ब्रिटिशर्स इंडिया में आए हैं तो इनकी सबसे पहले लड़ाई होगी अदर यूरोपियन पावर से, ठीक है, उसमें ये सबको हरा देंगे, एक एक करके सबको हरा देंगे और उसके बाद फिर ये लोग जो है भारत के रूलर से लड़ेंगे। पर एक सवाल उठता है कि जब हम लोग इस डेट लाइन को, इस टाइम लाइन को पढ़ रहे हैं तो हम देख रहे हैं कि भाई 1707 में ही औरंगजेब की मृत्यु हो चुकी थी, लेकिन 1757 में आप जाकर के देखते हो कि इनका कंसोलिडेशन शुरू हुआ है ना, बैटल वगैरह इन्होंने शुरू की। फिर आप देखते हो कि 1847 में भारत ने जाकर के रिवोल्ट किया पहली बार, ठीक है, फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस शुरू हुई। और फिर जाकर के 1957 में, 47 में बेसिकली हम लोगों को आज़ादी मिली, राइट। तो इसको जो है हम लोगों को समझना है कि ये आज़ादी का जो सिलसिला है ये इतना लंबा क्यों खींचा, ठीक है। इस पूरे लंबे सिलसिले को थोड़ा सा समझना है और इसको शॉर्ट में ब्रीफली समझना है, समझना है। ये चार डेट्स अगर आप समझ जाओ तो आप पूरा आधुनिक भारत समझ जाओगे और कुछ नहीं है, ठीक है। इतना ही है आपका मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री। तो आप एक बात बताओ, जब 1707 में ही औरंगजेब की मृत्यु हो चुकी थी तो इनको लड़ने में, बंगाल में जो इनकी लड़ाई शुरू हुई उसको स्टार्ट करने में इनको इतना टाइम क्यों लग गया? क्या सोच रहे थे, वाई इतना ज़्यादा टाइम क्यों लिया, क्या कारण हो सकता है? Who will tell me, बताओ। लाइक करो भाई वीडियो को, समझ आ रहा है? नहीं समझ में आ रहा है तो लाइक मत करो, और समझ में आ रहा है तो लाइक करो। बताओ क्या लगता है इतना टाइम क्यों ले रहे हैं, वाई? ये सभी को नमस्कार, ठीक है। 1857, यस, यहाँ पे 47 लिख दिया था। तो यहाँ पर जो है बताओ इतना टाइम क्यों लगा? और उसके बाद फिर पूरे 100 साल हमें लग गए, 100 इयर्स इनसे लड़ने के लिए। 1857 की जो क्रांति हुई भारत की, वो 100 साल बाद हो रही है, तो 100 साल तक हम भी बैठे रहे। इतना टाइम क्यों ले रहे हैं? पहले इन लोगों ने बहुत टाइम लिया हमसे लड़ने के लिए, हमारे राजाओं को मारने के लिए, ठीक है। फिर हमारे राजाओं ने बहुत ज़्यादा टाइम लिया इनसे बदला लेने के लिए, इनको मारने के लिए। क्यों? वाई इतना टाइम और इतना डिले क्या? और डिले ऐसा नहीं है पाँच छह साल का, पचास साल का, सौ साल का, फिर और सौ साल का डिले है। Why why so much of delay? ठीक है, इसके बाद फिर आप लगभग हंड्रेड ईयर्स को देखेंगे। शुरुआत इनकी सिक्सटीन जीरो से ही हो चुकी है, व्हेन दे हैव स्टार्टेड. तो शुरुआत में जब ये लोग स्टार्ट करते हैं तो ये लोग सिर्फ व्यापार करने के मकसद से आए थे। ठीक है, तो यहाँ पे मुझे बताओ पहले ये वाला टाइम इतना ज़्यादा लंबा क्यों है? इस बीच में ये लोग क्या कर रहे थे? सत्रह सौ साठ से लेकर सेवनटीन फिफ्टी सेवन तक ये लोग क्या कर रहे थे, क्या सोच रहे थे? Who will tell me? हाँ, मैं साथ साथ आपके देख रही हूँ, जो भी डाउट्स हैं, जो भी कमेंट्स हैं वो मैं लूँगी, एक एक करके डाउट्स मैं लेती रहूँगी, आप मुझे बताओ। सुभाष बोस का वेट नहीं कर रहे थे, ऐसा कुछ भी नहीं है, वो सब बहुत बाद में आया। देखो ये जो टाइम है ना सेवनटीन जीरो सेवन से सेवनटीन फिफ्टी सेवन तक, सबसे पहले चीज़ देखो नीड। देखो necessity is the mother of any of the invention, any of the discovery for anything. किसी चीज़ की अगर नीड नहीं है तो वो काम आप क्यों करोगे, है ना। नीड नहीं थी इनको। ये लोग इससे पहले क्या कर रहे थे ना, सिर्फ ट्रेड कर रहे थे, व्यापार कर रहे थे, ट्रेड कर रहे थे और उसमें मोनोपोली के लिए लड़ते थे। इसीलिए अपनी जो दूसरी यूरोपियन पावर्स हैं उनमें इनकी लड़ाई होती थी मोनोपोली के लिए। ठीक है, लेकिन जब आप व्यापार करते हो तो आपको पता है कि व्यापार करने के लिए ये जरूरी है कि जो राजनेता हैं आपके वो भी आपके साथ हो, जो राजतंत्र है वो भी आपके साथ हो। क्यों? क्योंकि व्यापार करने के लिए एक बहुत ज़रूरी चीज़ है, वो क्या है? वो है पावर। पावर आपको चाहिए, लेकिन पावर के साथ ना रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आती है। इनको रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं चाहिए थी, इन्हें चाहिए थी पावर, पावर विदाउट रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो पावर आपको चाहिए पर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी संभालनी है, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी संभालने का काम कौन करता है? पॉलिटिकल लीडर्स। ठीक है, और इसीलिए आप ये देखते हो कि जैसे आजकल आप देखते हो ना, मोदी जी हैं, मोदी जी के सबसे बड़े कौन है? Powerful trader, powerful money maker, best friend of Modi ji who is helping him. कौन है भाई बताओ, किसकी वजह से चल रहा है? हैं? एक तरफ अंबानी है, एक तरफ मोदी जी हैं। तो लोग कई बार आपने सुना होगा कि देश को तो अंबानी चला रहे हैं, यही है, यही इनके पास ही पैसा है, यही चला रहे हैं पूरा देश हमारा, मोदी जी तो सिर्फ नाम के लिए हैं। क्यों? तो वो खुद ही क्यों नहीं चला लेते?
आपने सुना होगा, लोग कहते नहीं है ये खुद ही क्यों नहीं चला लेते जब इनके पास इतना पैसा है। तो उनका काम नहीं है, उनको पावर चाहिए, उनको पैसा चाहिए, उनको अपना काम से मतलब है, उनका काम देश चलाने का नहीं है, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी संभालने वाले में उनका कोई इंटरेस्ट नहीं है। पर इनको देखने को मिला कि यार हमारी ना दिक्कत क्या हो रही है कि हम लोगों को अगर अपनी मोनोपोली को बढ़ाना है, अपने व्यापार को बढ़ाना है, तो हम भारत की पॉलिटिक्स से अलग नहीं रह सकते। इसीलिए हमारी पॉलिटिक्स में ये इन्वॉल्व हुए बाय बैटल ऑफ प्लासी, ये इसीलिए इन्वॉल्व हुए। और उसके बाद हुई बैटल ऑफ बक्सर, ठीक है, इसीलिए ये इन्वॉल्व हुए, ठीक है। समझ रहे हो बात क्या है? यहां से लेकर के यहां तक की जो कहानी है इसमें कोई नीड नहीं है, क्योंकि अभी तक इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ नहीं था। जैसे ही इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ब्रिटेन में हुआ, इन लोगों को अपनी इंडस्ट्री के लिए रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़ी और बहुत अच्छे मार्केट की ज़रूरत पड़ी जो इनके फिनिश्ड गुड्स को खरीद सके। और वो दोनों ही चीज़ें एक इंडस्ट्री के लिए जो पूरी होती हैं वो भारत जैसी कॉलोनी से होगी। इसीलिए इन्होंने भारत में अपना कॉलोनाइजेशन शुरू किया कि अगर हम लोग भारत को जीत जाएं और इसके राजाओं को अपने कंट्रोल में लाएं और अपने हिसाब से उनको चलाएं, तो ये हमारे व्यापार में मदद करेंगे, हमारी इंडस्ट्री के लिए रॉ मटेरियल सप्लाई करवाएंगे, सस्ता रॉ मटेरियल मिलेगा और फिर हम उसको महंगे में भारत में ला करके बेचेंगे, ऊपर से इनसे टैक्सेस भी ले लेंगे। तो इस तरीके से ये लोग जो है भारत में कॉलोनाइजेशन करते हैं। बैटल ऑफ प्लासी में इन लोगों ने, बैटल तो इसको पहली बात बोलना ही नहीं चाहिए, ये कॉन्स्पिरेसी है, इसमें कोई बैटल हुई ही नहीं थी। रॉबर्ट क्लाइव ने ऐसा गेम खेला कि कुछ ऐसा किया कि भाई किसी तरीके से सिराजुद्दौला को मरवा दो, और मरवाने के लिए उन्होंने मीर जाफर का सहारा लिया। अभी इस सहारे को देखेंगे। और फिर बैटल ऑफ बक्सर में मीर कासिम ने जो है कोशिश की दोबारा जो है शाह आलम टू को बुलाया, मुगल एम्परर को, ये आप भी मेरी हेल्प करो और आ जाओ, ठीक है। और दूसरी तरफ जो है इन्होंने अवध के भी जो नवाब थे उनके साथ भी हाथ मिलाया कि आप भी मेरे साथ आओ, ठीक है। तो सब लोग साथ में आए, लेकिन यहाँ पे ये हार गए। इसके बाद ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद साइन हुई और ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद साइन होने के बाद इन्होंने डुअल गवर्नमेंट ऑफ बंगाल शुरू किया। लंबे समय तक इन्होंने बंगाल के बाद मैसूर, उसके बाद मराठास को हराया, उसके बाद पूरे इंडिया को कंसोलिडेट किया और सबको जोड़ करके अपने हिसाब से चलाने की कोशिश की। लेकिन ये चीज़ समझ में आ गई कि ये लोग बहुत सेल्फिश है और सिर्फ व्यापार करना ही इनका अपना एक मकसद है, ये पावर के पीछे पड़े हुए हैं, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए पपेट नवाब्स को बिठा देते हैं और वो पपेट किसी काम के नहीं होते। उन पपेट से लोग परेशान होकर के अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति करते हैं।
और उसके बाद जब रिवोल्ट हो जाता है तो रिवोल्ट होने के बाद 1857 में जो है एक नया रूल शुरू होता है जिसे हम क्राउन रूल कहते हैं। लेकिन वो क्राउन रूल में सिर्फ नाम बदला था, काम उनका अभी भी वैसा ही सेल्फिश था। इसीलिए जो है हम लोगों ने आज़ादी की लड़ाई ली और फिर 1947 तक हमारा स्ट्रगल जो है स्टार्ट हुआ। तो इस स्ट्रगल को अगर हम लोगों को समझना है और स्ट्रगल को अगर हमें शुरू करना है तो ये शुरुआत कहाँ से हो रही है, जो हमारा मेन पॉइंट है, इसके लिए आपको देखना होगा बंगाल को। जब आप बंगाल की बात करते हो तो बंगाल में उस समय बिह-, बिहार के और उड़ीसा के जो इलाके थे वो भी शामिल थे। पर बंगाल ही क्यों, वाई बंगाल, क्यों बार बार बंगाल की बात होती रहती है, वाई? आप देखो अशोका के कलिंग युद्ध से लेकर के ब्रिटिशर्स तक हर कोई बंगाल के पीछे पड़ा हुआ है। सबसे बड़ा इसका क्या कारण हो सकता है, बिगेस्ट रीजन, बिगेस्ट रीजन बताओ, सबसे बड़ा कारण क्या है, वाई बंगाल? और कोई क्यों नहीं, और कोई कोस्टल एरिया क्यों नहीं? इतने सारे कोस्टल एरियाज है, पूरा इतनी बड़ी कोस्ट लाइन है हमारे देश की, फिर भी बंगाल की बात क्यों हो रही है बार बार, वाई? राइट, तो हम ही लोग देख रहे हैं बिल्कुल मीर जाफर जो है चीटर निकले बिल्कुल, और बहुत बड़ा दगा दिया उन्होंने, अभी हम लोग देखेंगे। हाँ देखो फटाक से अंबानी अंबानी लिख दिया सबने, सबको अंबानी पसंद है, हैं? सही है, अच्छी बात है। अभी हमारी क्लास में अंबानी जी भी आने वाले हैं, पता है आपको? अभी आप थोड़ी देर और जुड़े रहो, आपको देखने को मिलेगा। अब देखो यहाँ पर हम लोग क्यों बोल रहे हैं, बंगाल की बात क्यों कर रहे हैं, why Bengal, why Bengal is so important, क्योंकि ये सबसे रिचेस्ट प्रोविंस था, यहाँ पर सबसे ज़्यादा व्यापार होता था और सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट होता था। जितना इनका एक्सपोर्ट पूरे एशिया से होता था उसका 60%, सात प्रतिशत जो है वो बंगाल से होता था। तो सोचो अगर बंगाल इनके पास आ जाए तो इनको कितना ज़्यादा लाभ होगा, है कि नहीं? इसीलिए तो इस लाभ के लिए इन्होंने शुरू किया। तो बंगाल एक तो सबसे बड़ा इनका रिचेस्ट प्रोविंस था, ठीक है। इसके अंतर्गत बंगाल के अलावा आज का बांग्लादेश जो है, बिहार है, उड़ीसा है, वो सब शामिल था। वो सारे के सारे जो है बंगाल के नवाब के अंदर ही आते थे। और जो मेजर ये लोग एक्सपोर्ट करते थे, सबसे ज़्यादा अपना जो सामान ये लोग जो है निर्यात करते थे यहाँ से, वो एक्सपोर्ट इनका बंगाल से ही आता था। और इसमें यूरोप ने बहुत सारे रॉ प्रोडक्ट खरीदते थे यहाँ से। क्या-क्या खरीदते थे? सॉल्ट पेट्रे खरीदते थे, राइस, इंडिगो। सॉल्ट पेट्रे क्या होता है? देखो इसका बम बारूद बनाने में, सिगरेट्स बनाने में भी काम आता है। और इसका जो काम होता है वो बहुत ज़्यादा जो फर्टिलाइजर्स होते हैं ना उसमें भी आता है। तो बम बारूद के अलावा फर्टिलाइजर्स में भी इसको हम लोग काम करते हैं। और इसके अलावा ये जो है ये एक तरीके का ऐसा पाउडर होता है, नमक के जैसा दिखता है, ये जो है ये मीट को प्रिजर्व करने के लिए एज अ प्रिजर्वेटिव भी यूज किया जाता है, ठीक है। तो वहाँ पे जो है नॉन वेजिटेरियन लोग होते हैं ज़्यादातर यूरोप में, और उनको जो है मीट खाना है, लंबे समय तक उसको प्रिजर्व करके रखना है, तो उसके लिए ये लोग सॉल्ट पीटरे यूज़ करते थे। तो भारत से ये लोग सॉल्ट पीटरे, राइस, मेन इनके लिए इंडिगो भी था, क्योंकि इंडिगो जो है इसका सबसे अच्छी जो है क्वालिटी जो रिच ब्लू कलर की थी वो भारत से होती थी, और इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड थी, ठीक है। इटली में तो बहुत ही ज़्यादा डिमांड थी। इसके अलावा काली मिर्च को ये लोग ब्लैक गोल्ड भी बोलते थे, और शुगर और सिल्क, सिल्क भी ये लोग हमारे यहाँ से ले जाते थे, और बहुत अच्छी quality, fine quality of cotton जिसको मुस्लिन भी कहते हैं, मुस्लिन एक प्रकार का कॉटन का कपड़ा होता है, ये भी ये लोग एक्सपोर्ट करते थे। और भारत के हैंडीक्राफ्ट तो थे ही थे। तो ये सारी चीज़ें ये लोग लेकर के हमारे देश से जाते थे। और इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है इनका भारत में इतना ज़्यादा कॉमर्शियल इंटरेस्ट इसीलिए था क्योंकि एशिया से जितना भी ये लोग एक्सपोर्ट मेजर करते थे उसका 60% ये लोग कहाँ से करते थे, बंगाल से करते थे, ठीक है। इसीलिए ये जो है एक बहुत बड़ा कारण इनके लिए बन जाता है। तो शुरुआत में देखो जब लोग ये लोग आए तो ये लोग सिर्फ व्यापार कर रहे हैं, इनके मन में ना जरा भी ये मंशा नहीं थी कि इन्हें भारत पर राज करना है। ये भारत में राज करने के लिए आए ही नहीं थे। यहाँ पर आकर के इनका मन बदल गया जब इन्होंने देखा कि भारत की पॉलिटिकल कंडीशन अच्छी नहीं है। तो शुरुआत में इन लोगों ने सिक्सटीन थर्टीज तक क्या किया कि ये जो है कंटिन्यू रहे, बंगाल से इनका कांटेक्ट रहा, इन्होंने फैक्ट्री बनाई, यहाँ पर इन्होंने कई सारे गांव के ज़मींदारी राइट्स को खरीदा और यहाँ के ज़मीनें खरीद करके फैक्ट्री बनाना शुरू किया। तो ये लोग जो है अपनी फैक्ट्री बालासोर में, हुगली में, कसीम बाजार में, पटना में, ढाका में, इन सब जगह पर खोल चुके थे। फैक्ट्री खोलने में कोई दिक्कत नहीं है, पर दिक्कत है जब आप फोर्टिफिकेशन करते हो। पर ये लोग किलाबंदी क्यों कर रहे थे? इसीलिए कि हमारे किले के अंदर हम अपना जो है हथियार रखेंगे, सामान रखेंगे, सेना रखेंगे, और कोई और अगर यूरोपियन पावर हमसे लड़ने की कोशिश करेगी या हमारे सामान को डैमेज करने की कोशिश करेगी, हानि पहुंचाने की कोशिश करेगी, तो हम उसका जवाब देंगे। लेकिन बिना पूछे ही ये लोग जो है किलाबंदी करते थे और इसी बात से बंगाल के नवाब जो है वो परेशान हो गए थे और यहीं से जो है लड़ाई की शुरुआत हुई थी। तो बेसिकली हम देखते हैं बालासोर, हुगली, कसीम बाजार, पटना और ढाका में इन लोगों ने सबसे पहले अपनी फैक्ट्रीज बनाई थी। लेकिन सिक्सटीन नाइन्टीज़ के समय तक जाते जाते हम ये देखेंगे कि इन लोगों ने पूरी तरीके से जो है इस व्यापार में बंगाल को पूरी तरह से घेर लिया था और कैलकाटा की इनकी फाउंडेशन हुई, क्योंकि यहाँ पर पहले इन्होंने ज़मींदारी राइट्स खरीदे थे बंगाल में और फिर कैलकाटा को अपना जो है इन्होंने इलाका घोषित कर लिया कि भाई यहाँ से हमारा बेस होगा। और इंग्लिश कंप्लीटली जो है उन्होंने अपना जो प्रोसेस था ना यहाँ पे सेटलमेंट का, और वो सेटलमेंट कैसा है, कॉमर्शियल सेटलमेंट है, ठीक है। कॉमर्शियल सेटलमेंट क्यों है? क्योंकि ये लोग अभी कॉमर्शियल एक्टिविटीज कर रहे हैं, इसीलिए शुरुआत में जो है आप ये देखेंगे कि इन लोगों के लिए एक कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स बनाया गया था जो कि ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा बनाया गया था। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर जो है जब ये बनाया गया था तो इसका मेजर काम ही यही था इस बॉडी का कि वो इनके कॉमर्शियल चीज़ों के ऊपर ध्यान दे कि ये लोग कितना व्यापार कर रहे हैं और कितना घाटा कर रहे हैं और कैसे कैसे चल रहा है। तो इनका कोई घाटा तो होता नहीं था, व्यापार इनका बहुत अच्छा हो रहा था। कॉमर्शियल सेटलमेंट इन्होंने बंगाल में ऐसे शुरू किया। और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो इसके बदले में देखो आप राजा को कुछ तो दोगे, आप राजा के लिए जो है देख रहे हो कि वहां पे राजा हैं, आपने उनसे परमिशन ले ली, काम कर रहे हो। तो यहाँ पर क्या होता था कि यहाँ के राजा भी इनको फरमान इशू करते थे कि भाई आपको अगर हमारे यहाँ से व्यापार करना है तो आपको कुछ पैसा जो है हमें देना पड़ेगा। तो एक फिक्स अमाउंट रखा जाता था कि हम आपको इतना पैसा दे देंगे, उसके बाद जो भी हम कमाएंगे वो हमारा अपना कमीशन है, उसमें से हम आपको कोई शेयर नहीं देंगे। तो देखो इनका कमाई कितनी ज़्यादा है और ये कितना छोटा एक फिक्स अमाउंट हमें देते थे। तो ये थ्री थाउजेंड यूरोज, यानी कि आप समझ लो कि ये तीन सौ, साढ़े तीन सौ यूरोज है, तीन हजार रुपये ये जो है हमें दे देते थे, ठीक है। तीन हजार रुपये इन्होंने साल में एक बार देने हैं मुगल एम्परर को, और पूरे साल बंगाल में फ्रीली ट्रेड करना है पूरे साल, ठीक है। और बदले में इनका अगर एक्सपोर्ट आप देखोगे कि जो ये बंगाल से सामान जो ले जाते थे, वो जो माल ये ले जाते थे, वो माल इनका जो है पचास हजार यूरो से भी ज्यादा का होता था पर एनम, यानी कि साढ़े तीन सौ रुपए की मतलब डील में साढ़े तीन सौ रुपए यूरोज, ठीक है, रुपए भी नहीं बोलोगे आप इसे, यूरोज बोलोगे, क्योंकि अगर आप इसको रुपए में बोलोगे तो तीन हजार हो जाएगा। लेकिन ये यूरोज जो कि वहाँ की करेंसी है उसके हिसाब से थ्री फिफ्टी, और उसी करेंसी के हिसाब से ये पचास हजार यूरोज का सामान भारत से ले जाया करते थे। और अब आप ये देखेंगे कि ये सारी चीज़ों के बीच में बहुत समय तक हमारे जो मुगल एम्परर थे, लेटर मुगल्स, उनकी आंखें नहीं खुल रही थी कि अरे इतना ज़्यादा ये लोग व्यापार कर रहे हैं। आपने सुना होगा आजकल भी ऐसा ही कुछ होता है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट एफडीआई। तो बेसिकली एफडीआई क्या है, ये क्या कहते हैं कि भाई दूसरे देश जो हैं अगर हमारे देश में आ रहे हैं, वो व्यापार कर रहे हैं, फैक्ट्री लगा रहे हैं, तो हमारे लोगों को ट्रेनिंग मिलेगी, हमें भी काम मिलेगा, हमारा भी विकास होगा, हमारा इंटरेक्शन होगा, ग्लोबल लेवल पर हम आगे बढ़ेंगे, डेवलपमेंट होगा। यही चीज़ होती है ना एफडीआई को, इसीलिए हम लोग परमिट करते हैं इंडिया में। तो उस समय के राजा लोग भी ऐसा ही सोचते थे, वो लोग सोचते थे कि हमारा भी विदेशों के साथ तालमेल बैठेगा, ये लोग अच्छा कर रहे हैं, ये लोग सिविलाइज्ड हैं, पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं, तो ये लोग हमारा भी विकास करेंगे, हमारा भी इंटरेक्शन होगा। और भारत के लोगों में दिक्कत क्या थी ना कि हम लोग कुएं के मेढक के जैसे थे, हमें अपना महल घर और इतनी ही सारी दुनिया दिखती थी, हम लोग बाहर ज़्यादा जो है जाने की जो है कोशिश करते नहीं थे।
हमारे ऊपर कोई अगर अटैक करेगा तो हम डिफेंसिव रहेंगे। राजपूत हमेशा डिफेंसिव रहे, इंडियन रूलर्स हमेशा डिफेंसिव रहे, वो कभी भी बाहर जाकर के अटैक करने की कोशिश इतना नहीं करते थे। कुछ इसमें जो है आपको जो है बहुत कम जो है आपको ऐसे मिलेंगे जो एक एग्जेम्पशन की तरह, जैसे चोलास थे, इंपीरियल चोलास जो नाइन्थ सेंचुरी एडी में आए और उन्होंने बे ऑफ बंगाल को क्रॉस क्रॉस किया, मलाया, जावा, सुमात्रा सारा जो है उन्होंने पूरा क्रॉस करके उसको जो है अपने अंदर घेरा, कंबोडिया को घेरा। तो वो एक अलग बात है, वो एक एक्सेप्शन वाली बात है। वैसे जनरली हमारे यहाँ पर ऐसा नहीं था, पर कुछ ऐसे रूलर थे जैसे कि अली वर्दी खान, कुछ ऐसे राजा थे जो कि जैसे मोहम्मद बिन कासिम। आप देखोगे कुछ ऐसे राजा होते हैं वो ना पहले से ही भांप जाते हैं चीज़ों को, उनको ना आदत होती है भांपने की, वो बहुत दूर की सोचते हैं। उन्होंने भांप लिया, अलीवर्दी खान ने पहले ही भांप लिया। जब ये बंगाल के नवाब बने तो इनकी एक तो बनने की कहानी बहुत अजीब है, बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है कि ये पहले तो नवाब थे नहीं, ये बन गए नवाब। और ठीक है, कहते हैं ना जैसे पैसा वैसा खिला करके एक बाहुबली जैसे कोई होता है कि बोलता है कि भैया देखो तुम्हें पैसा दे दिया है, अब तुम जो है चुपचाप रहो। मोहम्मद शाह रंगीला नाम के एक जो है मुगल एम्परर हुआ करते थे, लेटर मुगल, उन्हें रंगीला कहा जाता है क्योंकि वो बड़ी लग्जीरियस लाइफ जीते थे। तो मोहम्मद शाह रंगीला जो है बेसिकली ये जो है उस समय में रूलर थे। तो 1741 की बात है, अलीवर्दी खान जो है वैसे तो बंगाल के ये डिप्टी गवर्नर थे और यहाँ पे बिहार के बेसिकली ये लोग जो है बिहार में ये काम कर रहे थे, बिहार के डिप्टी गवर्नर थे। बंगाल में पहले से ही कोई और नवाब था और इन्होंने क्या किया, नवाब ऑफ बंगाल सरफराज खान को मार डाला और इनको मारने के बाद एक बैटल में लड़ाई के बाद अपने आप को सर्टिफाई किया कि भैया मेरी नई पोजीशन है, मैं यहाँ का नया सूबेदार हूँ और अब जो है बंगाल मेरा है। और इसके बाद जो है इन्होंने जो है खूब सारा पैसा मोहम्मद शाह रंगीला को भिजवाया और पंद्रह साल तक इनका बंगाल में राज चला। इनके जितने भी सक्सेसर आए उसमें से सबसे ज्यादा अच्छे अगर कोई थे वो थे मीर कासिम। मीर कासिम जो हैं आप ये देखेंगे कि वो आगे जाकर के लड़ाई भी करेंगे, बैटल ऑफ बक्सर में भी उन्हें हमें देखने का मौका मिलता है। लेकिन बेसिकली अगर इनके बाद देखा जाए तो और कोई बहुत अच्छा सक्सेसर आता नहीं है। पहले ही अलीवर्दी खान जान चुके थे, इन्होंने भांप लिया था कि कुछ ना कुछ गलत है। बहुत ही जो है अचानक से कम एज में सडन सिचुएशन में हम देखते हैं कि बंगाल के नए नवाब जो हैं हमारे सिराजुद्दौला आए और इनके साथ प्रॉब्लम ये है कि इनके घर के लोग भी इनके साथ नहीं हैं। ठीक है, घसीटी बेगम इनके साथ नहीं है, इनका कज़न जो है पूर्णिया का नवाब इनके साथ नहीं है, इनका मिलिट्री कमांडर भी इनके साथ नहीं है। और मिलिट्री कमांडर कौन था? मीर जाफर। और मीर जाफर क्यों नहीं साथ में है आपको पता है? आपको पता है हमारे इंडिया में परिवार का एक ऐसा सदस्य होता है जो अगर रूठ जाए तो पूरा परिवार जो है बहुत दुखी हो जाता है। यार ये नहीं रूठना चाहिए, कोई भी रूठे लेकिन उसको जो है उस इंसान को रूठने नहीं देते हैं। कौन होता है वो बताओ? Who will tell me?
कौन होता है जिसको रूठने नहीं देना चाहते हैं? हम चाहते हैं यार वो नाराज नहीं होना चाहिए, कोई भी नाराज हो जाए पर यार वो उस इंसान को नाराज नहीं करना है। कौन होता है फैमिली का ऐसा मेंबर जिसको कोई रूठने नहीं देता है? Who will tell me? बताओ बताओ। हाँ, यहाँ पे जैसे कि मयंक ने लिखा है बंगाल के नवाब ने ही एंट्री और व्यापार करने के लिए ये किया था, लेकिन देखो यहाँ पे मैं आपको बता दूं बंगाल के नवाब ने नहीं किया था। मयंक देखो जो आप लोग लिखते हो ना फैक्ट्स, आपका क्या है ना कि कुछ हद तक सही होता है। स्टार्टिंग ऐसे नहीं हुई थी, उनको पहले से ही जो है एक फरमान मिल चुका था मुगल एम्परर से, क्योंकि बंगाल अपने हिसाब से कोई परमिशन या फरमान दे ही नहीं सकता था, क्योंकि अभी तक बंगाल आज़ाद नहीं हुआ था पूरी तरीके से और वो अभी भी मुगल डोमिनेंस के अंदर ही था। जब मुगलों से अलग-अलग तरीके से राज्य जब हटे और अपना काम उन्होंने शुरू करना शुरू किया तो उसमें सबसे पहले बंगाल, अवध और हैदराबाद का ही नाम आता है। लेकिन ये फिर भी जो है मुगलों से थोड़े से जुड़े हुए थे और उनका जो है ये था कि हम जो है आपसे डिस्टेंस तो रखेंगे लेकिन आपको छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। तो फारूक सियार का एक गोल्डन फरमान था, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको रॉयल मतलब एक मैग्ना कार्टा कहा जाता है। तो फारूक सियार ने जब वो दिया था ना, उसके बाद से ही मतलब आप समझ लो कि ब्रिटिशर्स की एक बहुत स्ट्रांग पोजीशन भारत में शुरू हो चुकी थी। हाँ, तो मेरा एक सवाल था, छोटा बच्चा पापा, अरे भैया कहाँ बच्चों वाली बात कर रहे हो, गलत आंसर, नो। पापा मम्मी छोटा बच्चा ये सब नहीं, डैड भी नहीं। और थोड़ा ट्राई करो। क्वेश्चन क्या है, सवाल ये है कि घर का ऐसा कौन सा फैमिली मेंबर होता है जिसका ध्यान सबसे ज्यादा रखा जाता है और कोशिश की जाती है कि वो नाराज ना हो जाए, सबसे ज्यादा इज्जत उसको मिलती है, जरूरत से ज्यादा, जरूरत से ज्यादा प्यार, जरूरत से ज्यादा देखभाल, हर चीज जो है जरूरत से ज्यादा, सब डरते हैं उससे, सब। कौन है वो? है बच्चों वाले आंसर दे रहे हो। अरे दामाद, आपको पता है दामाद? कभी देखा है दामाद को? पता नहीं है यार, गाना नहीं सुना दामाद जी अंगना में पधारे वाला? देखो जो दामाद होता है ना, दामाद ये होता है भैया सबसे ज्यादा अड़ियल किस्म का मेंबर, समझ रहे हो, सबसे ज्यादा अड़ियल किस्म का। फूफा जी भी बोल रहे हैं अभी, मस्ती मजाक जिन्हें लिखा है फूफा जी, नहीं ये सब नहीं, दामाद। और आपको पता है मीर जाफर ने धोखा क्यों दिया? क्यों? क्योंकि वो भी दामाद थे, इसीलिए। यहाँ पर ये जो कहानी है ना, ये दामाद की कहानी है। आपको क्या लगता है भारत में हम लोग इतिहास से बहुत कुछ सीखते हैं। आप देखिए ये जो मीर जाफर है ना, मीर जाफर, ये कौन थे पता है आपको? जो पुराने नवाब थे ना अलीवर्दी खान, अलीवर्दी खान की सिस्टर के हस्बैंड थे ये, ठीक है। अलीवर्दी खान के एक तरह से आप कह लो कि भाई जीजू थे। और जो दामाद है वो नाराज था कि भैया मुझे क्यों नहीं गद्दी पर बिठाया गया, मैं गद्दी पर बैठूंगा, मैं शासन करूंगा। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। सिराजुद्दौला बहुत ही यंग एज में, अपने यंग ट्वेंटीज में ही राजा बन गए और उसके बाद इन्हें बहुत ट्रबल हुई, ठीक है, बहुत दिक्कत हुई है। मानसी ने लिखा है वाह मैम, अरे वाह क्या सच है भैया, सच है। बताओ झूठ बोल रही हूँ? झूठ बोल रही हूँ तो बता दो एक बात, आप खुद बता दो, गलत बोल रही हूँ क्या? एक भी बात अभी तक गलत बोली है मैंने? हैं, यस और नो? देखा नहीं है वो जो गजब बेइज्जती है, पंचायत में बोलता है वो, है कि हम आए हैं दूल्हा का स्वागत नहीं किया, मिठाई जो है सबको पांच मिठाई दिया, हमको तीन ही मिठाई दिया, देखते नहीं हो क्या? तो फिर सिंपल सी बात है, कोई चीज गलत बोल रही हो तो बताओ, तो बस राइट है, सिंपल सी बात है, इतनी सी छोटी सी बात है, इसी को याद रखना। पूरा इतिहास ही दामाद ने शुरू किया, ये दामाद की ही तो कहानी पढ़ रहे हो और क्या पढ़ रहे हो? आपको लगता है कि आप पढ़ रहे हो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, आधुनिक भारत, और कहानी है कुछ और, पारिवारिक मामला है पूरा। इस पारिवारिक मामले को समझो। तो हुआ ये है भैया कि आपको लाइक करना है इस वीडियो को और शेयर भी करना है, सिंपल सी बात है। यहाँ से शुरुआत हो रही है भाई, यंग ट्वेंटीज में थे ये, at youth, you know young stage में जवान लड़का है भैया, नौजवान है, इसको बहुत गुस्सा आता है, है एकदम बौखला रहा है, गुस्सा आ रहा है उसको, बहुत ज़्यादा परेशान है, इसको बहुत सारे ट्रबल्स मिले हुए हैं अपने ग्रैंडफादर से, अलीवर्दी खान जी से। अब हुआ ये है कि ये जो है लेजिटिमेसी इनकी थी सिराजुद्दौला की, क्योंकि भाई ये वंश से आगे आए हुए हैं, तो इनको जो है इनका खुद का जो इनका कजन था पूर्णिया का नवाब, वो भी इनका साथ नहीं देता था, शौकत जंग। इनकी जो आंटी थी घसीटी बेगम, वो भी इनका साथ नहीं देती थी, वो एक चाइल्डलेस विडो थी, वो पसंद नहीं करती थी इनको। दूसरी बात, इनका अपना कमांडर मीर जाफर क्योंकि दामाद था इसीलिए इनको पसंद नहीं करता था, क्योंकि उसको लगता था मैं अलीवर्दी खान की जो है सिस्टर का हस्बैंड हूँ तो मुझे बनना चाहिए। और दूसरी तरफ पूरी जो हिंदू सब्जेक्ट है वो भी अलार्म हो रखी है कि यार कर क्या रहे हो, है दामाद जी को क्यों नाराज कर रखा है। फिर ऊपर से देख रहे हैं कि जो डोमिनेंट ग्रुप है इनके कोर्ट में, चाहे वो बैंकर्स का हो, अकाउंटेंट का हो, पेपर वर्कर हो, ऑफिस बॉय हो, हर कोई सिराजुद्दौला के खिलाफ है, क्योंकि सबको लग रहा है कि दामाद जी जो है रूठ गए हैं हमारे, हैं दामाद जी को रूठ रूठ गए हैं, तो दामाद जी से सब लोग डरते हैं ना भाई। तो कोर्ट का पूरा जो ग्रुप है, जगत सेठ हो गए, उमी चंद हो गए, बल्लभ हो गए, राय दुर्लभ हो गए, ये सब के सब जो है अगेंस्ट हैं।
सबको जो है बुरा लग रहा है, सब बोल रहे हैं कि नहीं गलत हो रहा है, दामाद जी को जो है आने दो। अब जो है उसके बाद हुआ ये कि दामाद जी गुस्से में आए और गुस्से में आकर के इन्होंने एक डिसीजन लिया। ये डिसीजन लिया कि देखो हमें जो है बैटल करनी पड़ेगी, बैटल ऑफ प्लासी। क्यों? देखो होता क्या है, कहानी क्या है, कहानी ये है कि कंपनी ने ना बहुत ज़्यादा मिसयूज करना शुरू कर दिया था अपने ट्रेडिंग प्रिविलेज का। कंपनी को बोला गया था कि तुम जो है व्यापार करो, इन्होंने व्यापार करने के लिए सामान रखने के लिए फैक्ट्री खोल ली, ठीक है, बिना बताए ये लोग फैक्ट्री खोलते, बिना बताए ये लोग किलाबंदी करते। तो इसी बात से जो है लड़ाई हुई। और ऊपर से जो दस्तक इनको दिया गया था, जो परमिशन इनको मिलता था कि आप जो है ड्यूटी फ्री ट्रेड करो, आपको एक पास हम दे रहे हैं और आप जो है वो पास दिखाओगे अगर, तो कहीं से भी आने जाने में आपको कोई रोकेगा नहीं। आपने देखा होगा जैसे आप एक स्टेट बॉर्डर को क्रॉस करते हो तो टोल टैक्स देना पड़ता है आपको, है ना, या कहीं से कहीं जाते हो तो एक पास चाहिए होता है। तो अगर आपने वो पास बनवाया हुआ है तो पैसा नहीं देना पड़ेगा, अगर नहीं बनवाया हुआ है तो पैसा देना पड़ेगा। जैसे आजकल लोग फास्टैग यूज करते हैं, है ना। तो पहले ये जो दस्तक है ये उसी प्रकार से था कि तुम ये पेपर दिखाना, ऑफिशियल डॉक्यूमेंट, और दिखा करके कहना कि अंग्रेजों ने जो है राजा से पहले ही डील कर रखी है, ये मेरा पास है, मुझे यहाँ से निकल जाने दो, मेरे से पैसा मत लो, मेरी चेकिंग नहीं होनी चाहिए, मेरे से पैसा नहीं लोगे, मुझे तंग नहीं करोगे। तो ये पास दिखा के हर जगह से ये लोग निकल जाते थे। और भारत में आप देखते हो भ्रष्टाचार कितना ज्यादा है, किसने शुरू किया, कहाँ से सीखा है हमने भ्रष्टाचार, पता है आपको? कौन सिखा के गया है हमको भ्रष्टाचार, कहाँ से सीखा है करप्शन? हाँ बताओ बताओ, देखा है ना, करप्ट करप्ट नेता लोग होते हैं, ये करप्ट है, वो भी बर्बाद है, गवर्नमेंट बिकी हुई है। तो गवर्नमेंट क्यों बिकी हुई है, क्या कारण है गवर्नमेंट बिकी हुई है? हाँ एक तरह से परमिशन कार्ड समझ लो, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। अंग्रेजों से, बिल्कुल सही कहा मयंक, वेरी नाइस। ठीक है, बिल्कुल सही बात है। ये जो कहानी है ये यही चीज है, यही जो है सत्य है। यहाँ पे आप देखो दस्तक हमने इनको दिया कि आप भैया आराम से ट्रेड करो, पास है आपका कि आप फ्री में जो है जाना, पैसे मत देना। इन्होंने क्या किया पता है, ये दस्तक जो है ये बड़े बड़े जो इंडियन ट्रेडर्स होते थे, भारत के जो व्यापारी होते थे, उनको बोलते थे कि तेरे को दस्तक चाहिए तो ये दस्तक ले ले, ठीक है, बदले में मेरे को पैसा दे दे, ठीक है, ज़्यादा नहीं, तू मेरे को मान ले दस हज़ार रुपये दे दे, मैं तेरे को ये दस्तक दे देता हूँ और तू इसको ले और इसको लेकर के जहाँ से मर्जी जा।
और कितने सारे तो ऐसे इनके व्यापारी होते थे यूरोपियंस जो अपना प्राइवेट ट्रेड करते थे, अपना पर्सनल काम करते थे, अपना पर्सनल सामान खरीदते थे, ले जाते थे, बेचते थे। अपने प्राइवेट ट्रेड में भी ये लोग इस दस्तक दस्तक को दिखा करके बिना टैक्स दिए निकल जाते थे। अब देखो राजा क्या है ना, राजा को एक दिक्कत होती है, गवर्नमेंट को एक चीज से गवर्नमेंट बहुत परेशान हो जाती है, वो पता है क्या है, अगर गवर्नमेंट को आप टैक्स ना दो, बाकी सरकार आपको कभी तंग नहीं करेगी, वो आप हमेशा आपके बात में हाँ में हाँ मिलेगी। बहुत डरती है पब्लिक से, बहुत डरती है गवर्नमेंट, कोई भी गवर्नमेंट हो। No taxation without representation. America से लेकर कर इंडिया तक आप कहीं पे भी देखो, अमेरिकन जब रेवोल्यूशन हुआ, वहां की इंडिपेंडेंस की कहानी जब आप देखोगे तो अमेरिका में भी ऐसी ही कहानी है। पहले ये जो यूरोपियन, ये ब्रिटिशर्स हमारे को गुलाम बना के बैठे हैं ना, ये हमसे पहले अमेरिका गए थे और वहां की थर्टीन कॉलोनीज को इन्होंने गुलाम बना लिया था। और वहां पे ये लोग जो है खूब जो है उनसे रिसोर्सेज लेंगे, उनकी इकोनॉमी को पूरा इन्होंने कैप्चर किया हुआ था और अपनी इकोनॉमी को फ्री करने के लिए ही अमेरिकन रेवोल्यूशन हुआ। और अमेरिका के लोगों ने बोला कि तुम यहाँ से निकलो, हम अपनी सारी जो है सारी जो कॉलोनीज है इसको ख़त्म करेंगे, फ्री करेंगे, मिलाएंगे। और वहाँ से यूएसए का जन्म हुआ और यूएसए ने बोला कि यहाँ से चले जाओ, हमारा अपना जो है राइट होगा, हम अपना बिल ऑफ राइट बनाएंगे जो हमारे फंडामेंटल राइट्स के जैसा है, और हम अपने हिसाब से व्यापार करेंगे, हमारे जो इकोनॉमी है उसमें तुम हस्तक्षेप नहीं करोगे। तो ये जो टैक्स वाली बात है ना, ये बहुत ज़रूरी है। अब देखो सरकार है, सरकार को आप टैक्स नहीं दे रहे हो, काम कर रहे हो, मोटा पैसा कमा रहे हो, मोटा माल यहाँ से वहाँ लेके जा रहे हो, इतना माल पानी भरा हुआ है, टैक्स नहीं दोगे तो टैक्स नहीं दोगे तो सरकार जो है नाराज तो होगी ही। और थोड़ा बहुत मिसयूज नहीं, रैम्पेंट मिसयूज, बहुत ही ज्यादा, मतलब खतरनाक तरीके से ये लोगों ने मिसयूज करना शुरू कर दिया था अपनी ट्रेडिंग प्रिविलेज का, जिसके कारण नवाब के फाइनेंस खराब हो रहे थे, पैसा टाइम पे नहीं आ रहा था, टैक्स टाइम पे नहीं आ रहा था। ऊपर से किलाबंदी शुरू कर दी कैलकटा की, किलाबंदी। अरे बिना राजा से पूछे आप किला बना रहे हो, कितनी गलत बात है। सिराजुद्दौला को आया गुस्सा, इन्होंने बोला कि मैं अटैक करूंगा, अभी इनके कैलकटा को सीज करूंगा, निकलो यहाँ से, बंद करो ये तुम्हारा नाटक और जाओ यहाँ से, कैलकटा से तुम्हें निकलना होगा। जैसे ही ये बात सिराजुद्दौला ने बोली, वैसे ही लड़ाई जो है एकदम ओपन हो गई, पूरी हॉस्टिलिटी, एक नफरत जो है वो शुरू हो गई। यहाँ पे सिराजुद्दौला ने लगभग डेढ़ सौ अंग्रेजी सोल्जर्स को, डेढ़ सौ मतलब वन फोर्टी सिक्स है टू बी प्रिसाइज, इनको एक छोटे से रूम में कैद कर दिया और कहा कि तुम्हें बंदी बना दूंगा। यहाँ पे सफोकेशन से लगभग 123 सोल्जर्स की डेथ हो गई, जिसको ब्लैक होल ट्रेजेडी कहते हैं। लेकिन अंग्रेजों की एक आदत है, पता है क्या, कि वो कहते हैं ना, सादा कुत्ता कुत्ता है, तोड़ा कुत्ता टॉमी, तो वही वाली बात है। इनका ना कुत्ता ये अपने कुत्ते को टॉमी बोलते हैं। इनके मरे होंगे दस लोग तो ये लिखेंगे सौ, है ना। और भारत के जलियांवाला कांड में मार दिए इन्होंने हजारों लोग, लेकिन वहां पे लिखेंगे क्या, कुछ सौ पचास लोग मरे होंगे मुश्किल से। ये हमेशा उल्टा लिखते थे। यूरोपियंस ने इस बात का बहुत फायदा उठाया। तो ब्लैक होल ट्रेजेडी हो सकता है ऐसा कुछ हुआ होगा, लेकिन इतने सारे लोग नहीं मरे होंगे, ये मानना कि इतने लोगों की मृत्यु हुई होगी, ये एक अजीब बात है। हालांकि बैटल तो हो चुकी थी। तो रॉबर्ट क्लाइव ने बोला, सारे सोल्जर्स जा रहे थे, तो रॉबर्ट क्लाइव पूछ रहे भैया क्या हुआ, कहाँ जा रहे हो? तो सोल्जर्स ने बोला कि लड़ने जा रहे हैं, क्योंकि हमने जो किलाबंदी की थी उसको पूरा सीज कर लिया गया है, दूसरे सोल्जर्स को जो है एक छोटे से कमरे में बंद किया हुआ है, सफोकेशन हो रहा है, बहुत दिक्कत हो रही है, हमको जाना पड़ेगा। रॉबर्ट क्लाइव ने बोला क्या करोगे जा करके? सोल्जर्स बोले लड़ाई करेंगे जा करके। रॉबर्ट क्लाइव ने बोला बिना लड़ाई किए ही अगर जीत हासिल हो जाए तो क्या फ़ायदा है, मतलब मज़े वाली बात है ना, मतलब क्या फ़ायदा, क्यों जा रहे हो, तो हम बिना लड़ाई किए जीतेंगे। सबने बोला कैसे? रॉबर्ट क्लाइव ने बोला कि भैया ऐसे कि लड़ने के लिए जो जा रहे हो सामने वाले दुश्मन को वैसे ही मरवा दो, मर्डर करवा दो। मर्डर करेगा कौन? बताया ना, दामाद। तो बहुत भारी चीज होती है दामाद, बहुत भारी चीज होती है। रॉबर्ट क्लाइव ने क्या बोला, लड़ने की जरूरत ही नहीं है, बैटल ऑफ प्लासी लिख दो इतिहास में, बैटल ऑफ प्लासी, लोग सोचेंगे बैटल हुई थी, पर बैटल होगी ही नहीं, हम करेंगे ही नहीं बैटल। इन्होंने क्या किया, ये रॉबर्ट क्लाइव को कॉन्फिडेंस पता है कहाँ से आ रहा है इतना, बताओ आपको क्या लगता है? ये बंदा पहले यहाँ पर था भी नहीं, ये बंदा ना रॉबर्ट क्लाइव, ये था भी नहीं यहाँ पे। जब एंग्लो फ्रेंच वॉर हो रही थी ना, एंग्लो फ्रेंच स्ट्रगल हो रहे थे, और दो बार जब फ्रांस ने ब्रिटिशर्स को हरा दिया था, तब जाकर के तीसरी बारी में रॉबर्ट क्लाइव की एंट्री हुई। और रॉबर्ट क्लाइव ने जो है हरा दिया था पूरी फ्रेंच आर्मी को, और इन्होंने जो है वहां पर भी मर्डर करवाया था, पता है, वहां पर भी इनका मर्डर करवाया था। आपको बताओ किसका मर्डर करवाया था? यही मर्डर जो सिराजुद्दौला का हुआ है। कहते हैं ना इतिहास अपने आप को दोहराता है। अगर आप पढ़ोगे बैटल ऑफ प्लासी, वहां पर भी एक इंसान का मर्डर हुआ था। वो पता है कौन था? वो था चंदा साहिब। चंदा साहिब के बारे में आप पढ़ोगे ना तो आप जानोगे कि चंदा साहिब की किस्मत बिल्कुल सिराजुद्दौला जैसी है। चंदा साहिब को फ्रांस बहुत हेल्प कर रहा था कि हम जो है आपको यहाँ पर लेकर के आएंगे और आरकोट के आप राजा बनोगे, ठीक है, आप आरकोट के नवाब बनोगे, और बहुत ज़्यादा अच्छे से जो है यहाँ पर चल रहा था। आरकोट कैपिटल थी कर्नाटक की। तो बैटल ऑफ कर्नाटक जब आप पढ़ोगे तो कर्नाटक स्ट्रगल में आप ये जानोगे कि जो आरकोट है वो उनकी कैपिटल थी, और चंदा साहिब जो हैं अपनी कैपिटल को बचाने के लिए जब निकले थे तब उनको बीच में ही मर्डर करवा दिया था अंग्रेजों ने। ऐसे ही सिराजुद्दौला जब निकले तो इनका भी मर्डर करवा दिया, ठीक है। दामाद जी के बेटे ने किया था, मीर जाफर जो है इनके बेटे ने, मीरान ने, है दामाद जी का बेटा है तो दामाद जी वाले काम करेगा। तो ये जो है मीरान, मीरान जो है इसने मर्डर करवा दिया। तो इन रियलिटी सिराजुद्दौला आए तो सही अपनी आर्मी लेकर के, लेकिन रॉबर्ट क्लाइव पहले से ही बहुत कॉन्फिडेंस में था। इसको ये क्या कॉन्फिडेंस आया था मद्रास से, क्योंकि मद्रास जो है ये पूरी तरीके से जीत चुका था, मद्रास ये पूरी तरीके से जीत चुका था। और मद्रास में इनकी साउथ इंडिया का जो बेस है ना, जहाँ से इनका पूरा व्यापार होता था, वो मद्रास में ही होता था। और जो बैटल ऑफ जो कर्नाटिक वॉर्स आप सुनते हो ना, बेसिकली कर्नाटिक वॉर्स सुनते हो या एंग्लो फ्रेंच राइवलरी सुनते हो, तो जो एंग्लो कर्नाटिक वॉर्स हैं, उन कर्नाटिक वॉर्स में आप देखोगे कि वो जो सारी बातें हो रही हैं उस कर्नाटिक इलाके में मद्रास ही था जो इनका बेस था, और इसी मद्रास के लिए ही कर्नाटिक वॉर्स हुई थी, क्योंकि मद्रास को ही जो है सीज कर लिया था फ्रेंच ने, इसीलिए ये लोग फ्रांस से भी लड़ रहे थे। और मद्रास में ये लोग जब जीत गए और मद्रास में जब इनकी पोजीशन अच्छी हो गई, तो इन्होंने बोला जब हम मद्रास को जीत सकते हैं, जब हम फ्रांस की सेना को हरा सकते हैं, तो फिर हम इसी दिमाग लगा करके ऐसे ही मर्डर करवा के यहाँ पे बंगाल के साथ भी यही करेंगे। रॉबर्ट क्लाइव ने एक सीक्रेट अलायंस किया, बोला कि मीर जाफर को कि देखो भैया तुम क्या चाहते हो, नवाब बनना चाहते हो, हम तुम्हें नवाब बनाएंगे, ठीक है। राय दुर्लभ थे, जगत सेठ थे जो कि यहाँ के बैंकर थे, इनको बोला कि तुम्हारे पास पैसा है, तुमको हम और पैसा देंगे, तुम क्यों चिंता करते हो, कोई तुमसे रिकॉर्ड नहीं मांगेगा, कोई तुमसे कोई अकाउंट नहीं मानेगा, कोई तुमसे हिसाब नहीं मांगेगा, तुम मेरे साथ रहो। ओमी चंद को बोला कि भाई तुझे क्या चाहिए, तुझे भी प्रमोशन चाहिए, तुझे भी प्रमोशन दे दूंगा, और बता। अंग्रेजों की ना एक टैक्टिक थी, देखो हमेशा समझो, ये लोग पता है क्या करते थे, ये लोग हमेशा ना जब रेस होती है ना तो कई लोग होते हैं जो घोड़ा हमेशा हारता है ना उसके ऊपर दाव लगाते हैं, मूवीज में देखा होगा आपने। देखो किसी भी जगह पे इंडिया में ना एक खेल होता है, खेल ये है कि मान लो कि एक टेरिटरी है, इस इलाके में एक ऐसा राजा है जो रूलर है, ठीक है, वो है रूलर जो कि रूल कर रहा है, इसके सर पे ताज है और ये मेन रूलर है। लेकिन एक बंदा ऐसा है जो इसी के घर में है लेकिन रूलर बनना चाहता है, रूलर है नहीं लेकिन रूलर बनना चाहता है, ये है एम्बिशियस रूलर, जिसके बनने के चांसेस बहुत कम हैं, ठीक है। ये एस्पिरेंट है, है? ये आईएएस ऑफिसर है जो बन चुका है और ये एस्पिरेंट है, ये बनना चाहता है, ये सोचता है कि यार मैं बन जाता ना तो मैं ये कर देता, मैं एक आईएएस ऑफिसर होता तो मैं ये कर देता, है मैं ऐसा कर देता, मैं वैसा कर देता, सब सही कर देता। ये बेचारा जो है ना, इसके चांसेस जो है कम है, तो जब इसके चांसेस कम हैं तो ब्रिटिशर्स क्या करेंगे कि बोलेंगे कि हम तुम्हें हेल्प करेंगे, तुम एक काम करो, हम तुमको ना नवाब बना देते हैं, लेकिन ये याद रखना कि क्योंकि हमने तुम्हारी मदद की है तो तुम भी हमारी मदद करोगे। क्या मदद करोगे कि तुम जो है हमें पावर दोगे जिससे कि हम अपना व्यापार बढ़ा सकें, जिससे कि हम अपनी मोनोपोली बढ़ा सकें, जिससे हमारा प्रॉफिट बढ़े। हमको प्रॉफिट से मतलब है, प्रॉफिट में कमी नहीं आनी चाहिए बेटा, वरना तुझे हटा देंगे। प्रॉफिट में कमी नहीं आनी चाहिए। तो ये बोलता है कि अच्छा भैया प्रॉफिट चाहिए, कोई बात नहीं, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरे नाम पे तुम राज करो, बस मुझे जो है शासन करना है। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता था। अब इसकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है, लेकिन कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। काम चाहे कुछ भी करे, नवाब है नाम का, रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लिया है, नाम के लिए ताज पहन लिया है, शासन कर रहा है, पर इसके पास कोई पावर नहीं है। पावर किसके पास है? ईस्ट इंडिया कंपनी के पास है, लेकिन वो पावर है विदाउट रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी है ये हमेशा ऐसे ही बंदे को पकड़ेगी। ऐसा ही एक बंदा इनको ना मराठास के साथ भी मिल गया था। वहां पे भी आप देखोगे एक बंदा था रघुनाथ राव, जिसकी वजह से पूरी की पूरी एंग्लो मराठा वॉर होती है। अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे उसको, ठीक है। यही सेम ऐसा ही बंदा ये लोग ढूंढने के लिए गए थे मैसूर। जब ये लोग ऐसा ही एक बंदा मैसूर ढूंढने के लिए गए तो मैसूर में ऐसा कोई बंदा मिला ही नहीं। मैसूर में हैदर अली थे, उनकी मृत्यु के बाद टीपू सुल्तान आ गए। मैसूर में कोई ऐसा बंदा नहीं मिला, लेकिन मैसूर में इनको मिला वोडेयार डायनेस्टी, जो कि पहले से यहाँ पर रूल कर रही थी, और उस डायनेस्टी के राजा कृष्ण कृष्णा नाम था उनका, उसको हटा करके टीपू सुल्तान जो है बैठे हुए थे। तो इन्होंने बोला कि हम तुम्हारे माइनर सन को राजा बना देंगे। और तो और ये यही कोशिश करते रहते थे कि और कौन है जो हमारी मदद करेगा। तो मैसूर के खिलाफ ब्रिटिशर्स को किसने हेल्प की आपको पता है? खुद मराठाज ने और हैदराबाद के निजाम ने। अगर ये लोग हेल्प ना करते तो ये लोग कभी भी मैसूर को जीत नहीं पाते, ठीक है। मैसूर को ये लोग जीत नहीं पाते। ईस्ट इंडिया कंपनी, हमेशा याद रखना कि जब आप लोग मैसूर की कहानी पढ़ोगे, क्योंकि जब आप बंगाल पढ़ रहे हो तो बंगाल के बाद आप मैसूर पढ़ोगे, मैसूर के बाद आप मराठास पढ़ोगे, जहाँ पे आप रघुनाथ राव के बारे में जानोगे। तो ये लोग हमेशा ना ऐसा ही बंदा ढूंढते थे, क्योंकि इनको पता कि जो राजा है, जो रूलर है, जिसके पास पावर है, जिसके पास शक्ति है, वो तो ऑलरेडी ऊपर है। जो ऑलरेडी ऊपर है, जिसके पास सब कुछ है, उसको तुम क्या दोगे?
हैं? जिसके पास सब कुछ है उसको तुम क्या दोगे? उसको तो कुछ नहीं दोगे, वो तुम्हारे लालच में तो आएगा नहीं। जिसके पास कुछ नहीं है उसको पकड़ लो, इसको बोलो लालच लालच आहा लप लप, इसको बोलो भैया लालच देंगे तेरे को, और ये जो लालची होगा ये फंस जाएगा, ये बोलेगा हाँ ठीक है। पहले तो इसको शुरू शुरू में बहुत अच्छा लगेगा, पहले ये सोचेगा अरे वाह मेरे पास पावर हो गई, मैं राजा बन गया, मैं गद्दी पर बैठूंगा, मैं ऐश करूंगा, मैं मौज करूंगा। जैसे ही ये नवाब बन गया मीर जाफर, इसको लगा यार नवाब तो मैं बन गया, लेकिन दिक्कत है कि मैं पपेट नवाब बना हुआ हूं। अब देखो एक जो नवाब होता है, एक जो राजा होता है, राजा की होती है धौंस, ठीक है ना, हम लोग अड्डा में भी बोलते हैं जॉब है तो रॉब है, है ना, कि जॉब पालो जॉब ले लो, उसके बाद रॉब ही रॉब है तुम्हारा, क्योंकि जो कमाता है वो राजा होता है। अब राजा का क्या मतलब है? राजा का मतलब है रॉब है भैया, रॉब से रहेंगे हम, अब हाँ हमारे हिसाब से काम करेंगे, हम रॉब दिखाएंगे। लेकिन रॉब नहीं मिल रहा है राजा को, तो राजा रिवोल्ट करेगा, बोलेगा अरे ऐसे कैसे, हम राजा हैं, हम नवाब हैं, तुम हमारी बात नहीं मान रहे हो। तो ये बंदा भी रिवोल्ट करेगा। और क्योंकि मीर जाफर है ही धोखेबाज, तो वो धोखा देने के लिए किसको पकड़ेगा? डच को पकड़ेगा, डच ईस्ट इंडिया कंपनी को, क्योंकि वो ब्रिटिशर्स के बहुत बड़े दुश्मन थे। अब देखना ये कहानी कैसे आगे बढ़ती है। कहानी ये है कि मीरान ने, दामाद जी के बेटे ने, सिराजुद्दौला को मार दिया। सिराजुद्दौला का मर्डर हो गया, इसका मतलब बैटल ऑफ प्लासी हुई ही नहीं। सिंपल सी, यहाँ पे तो भैया शेक हैंड हुआ, भैया हाथ मिला लो। मीर जाफर ने बोला ठीक है भैया मैं बन गया अब नवाब। और अब जो है इंग्लिश ने शू पूरा मोनोपोलाइज कर लिया अपने ट्रेड को, पूरा बंगाल का ट्रेड एंड कॉमर्स अंग्रेजों के हाथ में। अब अंग्रेज ना टैक्स देंगे, ना नवाब की बात मानेंगे, और ना नवाब को अपना रौब झाड़ने का मौका मिलेगा। नवाब को रौब झाड़ने का मौका नहीं मिलेगा तो नवाब नाराज हो गए कि यार हमने तो सोचा था हम बहुत रौब से रहेंगे, यहाँ पे तो रौब ही नहीं मिल रहा है। मीर जाफर की जीत तो हो गई, लेकिन मीर जाफर अपनी पपेटरी से परेशान था। इसने खूब पैसा दिया अंग्रेजों को, 24 प्रांगण की, 24 गांव की जमींदारी दे दी कि ये सारे गांव तुम्हारे। इसके वजह से आप ये मान लो कि स्टार्टिंग पॉइंट है ब्रिटिश रूल का इंडिया में, यहीं से शुरू हो रहा है ब्रिटिश एम्पायर, यहीं से इनकी सुप्रीमेसी शुरू हो रही है बंगाल में, क्योंकि इन्होंने अपने सारे राइवल्स को हरा दिया था। फ्रेंच तो इनके पहले ही खत्म हो चुके थे, कर्नाटक में मद्रास जीत करके आ चुके थे। उसके ऊपर से इन लोगों ने पूरा का पूरा जो है अपनी मिलिट्री फोर्स हर जगह दबदबा बढ़ा रखा था, पूरी प्रेस्टीज थी। हमेशा रॉबर्ट क्लाइव निकलते थे तो ऐसा लगता था कि भाई पता नहीं कौन निकल रहा है। तो अब क्या था कि इनके पास ना किसी भी हिसाब से कोई राइवलरी इनकी बची नहीं। अब होता क्या था कि ये लोग थोड़ा सा गवर्नमेंट के अंदर चेंजेस करना चाहते थे कि मेरा सुप्रीम कंट्रोल है। तो क्लाइव चाहते थे कि मैं अपने हिसाब से व्यापार करूं, मीर जाफर चाहते थे कि नहीं भैया ये जो है ये गलत बात है, तुम जो है मुझे कंट्रोल दो, मैं चाहता हूं कि मेरी पोजीशन है, मैं अपने हिसाब से जो है थोड़ा सा रौब झाड़ू। तो रॉबर्ट क्लाइव ने मारा एक चांटा, बोला बहुत ज्यादा दामाद बन रहा है, हैं?
तुम दामाद बने हुए ज़्यादा, तुम दामाद थे ना जिसके, उसके सामने तुमने जितना रौब झाड़ना था झाड़ लिया, हमारे दामाद नहीं हो तुम, हम अंग्रेज हैं और हमारे यहाँ कोई दामाद वमाद नहीं होता, समझ में आया? दोबारा ये बोला ना अगर तो चुपचाप से बैठ जाओ, वरना निकाल देंगे तुमको भी। ऐसे बहुत दामाद देखे हैं हमने। रॉबर्ट क्लाइव ने हड़का दिया बंदे को पूरा, बंदा हड़क गया, बंदा परेशान, बंदा सोच रहा है अब मैं क्या करूं, क्योंकि इनको क्या था, देखो जो सोवरेनिटी है ना अंग्रेजों की कैलकटा के ऊपर बहुत ज्यादा है, संप्रभुता है, पूरा कैलकटा ये चला रहे हैं, अपने हिसाब से चला रहे हैं। और अंग्रेजों ने क्या किया, अपने एक रेजिडेंट को, एजेंट को, ठीक है, ये आंटी जी होती हैं जैसे ना नजर रखती हैं आपके ऊपर, कहाँ जा रहे हो बेटा, किसके साथ जा रहे हो, क्या खा रहे हो, कितने बजे आओगे, क्या पढ़ाई कर रहे हो, कौन से कॉलेज में एडमिशन हुआ, एग्जाम क्यों नहीं क्रैक हो रहा है तुम्हारा, शादी कब करोगे, बच्चों का क्या नाम रखोगे। ये आंटी जी है रेजिडेंट, ये सब पूछेगी, देखती रहेगी, देखती रहेगी, कुछ बोलेगी नहीं, नजर रखेगी बस। नजर रखने के लिए ना ये हर जगह अपनी आंटी छोड़ देते थे, ये अंग्रेजों का काम था, एक आंटी बिठा दो भैया, तुम्हें कोई कुछ करने की जरूरत नहीं है, आंटी स्पाई करेगी, देखती रहेगी रेजिडेंट के रूप में कि कौन क्या कर रहा है, कहीं कोई नवाब अंदर ही अंदर अंग्रेजों से लड़ने की तैयारी तो नहीं कर रहा, कोई नवाब कहीं अंदर ही अंदर सेना तो नहीं रख रहा, किसी और से दोस्ती तो नहीं कर रहा, किसी और यूरोपियन पावर के साथ तो कोई व्यापार नहीं कर रहा, तो ध्यान रखेगी। तो भाई यहाँ पे क्या है ना, आप देखो घर वालों से, घर वालों से डर नहीं लगता, आंटी से डर लगता है। घर वालों से डरता है कोई? कोई नहीं डरता घर वाला, ऐसा लगता है यार घर वाले तो चले गए, मैं तो घर में अकेला हूँ, ठीक है, अब मैं जो मर्जी करूँ, जिसको मर्जी बुलाऊँ, लेकिन आंटी है बगल में रहती, आंटी से ज़्यादा डर लगता है। तो ये जो आंटी है ना रेजिडेंट, इनके साथ बड़ी प्रॉब्लम। अब हुआ ये कि जो मीर जाफर थे वो बहुत ज़्यादा हो गए इरिटेट कि भैया मैं तो सोच रहा था मैं नवाब बनूंगा, मैं रौब झाड़ूंगा, एक तो भैया मैं दमाद हूँ, मेरे को दमाद वाला यहाँ पे कोई ट्रीट ही नहीं कर रहा दमाद की तरह है, बहुत बुरा लगा। इन्होंने सोचा ऐसा कोई ढूंढूंगा जो मुझे दमाद माने, मतलब दमाद को दमाद के जैसा माने। तो इनको पता चला कि इन अंग्रेजों का एक बहुत बड़ा दुश्मन है। जैसे ये अंग्रेज ढूंढते थे ना, जो एम्बिशियस रूलर है, एस्पिरेंट है, वीक है, उसको राजा बना दो, उसको पकड़ के अपना दोस्त बना लो, उससे हेल्प ले लो। तो मीर जाफर ने भी वही काम किया है ना, इसे कहते हैं संगति का असर। तो भी संगति का असर हो गया। इसने सोचा हाँ डच सही है भाई, डच सही है, इसको पकड़ लेता हूँ, ये मेरी हेल्प करेंगे, चिनसुरा में आकर के लड़ाई करेंगे, इनको बुला लेता हूँ। क्योंकि डच को ना पहले से ही हड़काया हुआ था। क्या किया था, इंडोनेशिया भेज दिया था इनको, बोला था कि तुम चुपचाप चले जाओ, तुमको मसाले चाहिए, तुम मसाले जा करके इंडोनेशिया से निकालो, भारत वापस मत आना। अंग्रेजों ने ना इनको सख्त हिदायत दी हुई थी, पर डच हैं, ये माने नहीं। इन्होंने सोचा कि यार एक और मौका मिल रहा है, खुद राजा हमें बुला रहा है, नवाब हमें बुला रहा है, तो चले जाते हैं। इस बार ये चले गए, दामाद जी के चक्कर में ये भी फंस गए। सोचा इन्होंने कि हमारा तो भैया बहुत स्वागत किया जाएगा, हम तो खूब लड़ेंगे, खूब मजा करेंगे। कुछ नहीं हुआ, यहाँ पर ये लोग भी हार गए, और ऐसा हारे कि उसके बाद ये सब छोड़ छाड़ के भाग ही गए बस।
अब ये तो भाग गए, अंग्रेजों ने इनको हरा दिया। बैटल ऑफ बेदारा हुई थी, बेदारा नवंबर में हुई थी लड़ाई 1759 में, इसको हरा दिया डच को। डच इसको हेल्प करने आए थे मीर जाफर को कि चलो ठीक है हम लोग साथ में आकर के काम करेंगे, लेकिन ये हार गए। अंग्रेजों की फोर्सेस ने बोला भाग जाए यहाँ से, भाग गए, डच भाग गए। मीर जाफर के कान पकड़े और बताओ हैं तुम जो है ज्यादा आगे बढ़ते जा रहे हो, तुमको बहुत दिक्कत है, तुम हमको धोखा दे रहे हो, तुमने जिसको पहले धोखा दिया कि तुम नवाब बन जाओ, सिराजुद्दौला को धोखा दे दिया, कोई बात नहीं, अब तुम वही काम हमारे साथ कर रहे हो, बहुत ही धोखेबाज आदमी हो तुम। इसका मतलब ये है कि तुम्हें हटाना पड़ेगा। ऊपर से तुम हमें जो है टाइम पे पेमेंट नहीं करते हो, मतलब तुमको क्या है, कंपनी ने तुमको नवाब बनाया तो कंपनी को पैसा खिलाओ, तुम पैसा टाइम पे खिलाते नहीं हो, तुम चले जाओ यहाँ से। तो फिर इसको हटा दिया। इस बीच में हुआ ये कि जो मीरान था ना, जिसने कत्ल किया था, हत्यारा, इस हत्यारे की मौत हो गई, बहुत कम उम्र में हत्यारा खत्म हो गया। हत्यारे की मौत के बाद एक और दामाद जी आ गए, दामाद जी नंबर टू। अब देखो, आपने कभी देखा है जैसे कि घर में जब शादी होती है तो जो पुराने वाले दामाद होते हैं वो ज्यादा रौब में होते हैं, लेकिन जो नए वाले दामाद आते हैं वो सोचते हैं कि अब तो बेटा तू गया, अब तेरा टाइम खत्म, अब मैं हूँ नया दामाद। जो नया दामाद होता है, जो नया नया आता है शादी करके, उसकी और ज्यादा पूछ होती है, है होती है कि नहीं होती है बताओ? होती है ना? सही बात बोल रही हूँ मैं? क्लियर हो रहा है कॉन्सेप्ट? यहाँ तक कोई डाउट है तो बताओ, कोई दिक्कत, कोई डाउट, कोई प्रॉब्लम? जब कोई डाउट नहीं है तो लाइक और शेयर भी नहीं किया अभी तक। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं हमारे लाइक और शेयर नहीं करते हैं, आप लोग भी दामाद ही बने हुए हो बिल्कुल। अब नया वाला आ गया, नया वाला बोल रहा है यार तुम बहुत पुराने हो गए मीर जाफर, अब तुम्हारा टाइम हो गया, तुमने जितना लेना था ना, दो सेट सूट के, दो सेट जूता है, कोट पैंट सब ले लिया तुमने, अब तुम साइड हो जाओ बेटा, अब तुम्हारा टाइम खत्म। तो भाई मीरान की हो गई मृत्यु। देखो अब मीर जाफर के बाद वैसे तो मीरान ही अगला राजा बनता, इसीलिए इसने कत्ल भी किया था कि आज कत्ल कर दूंगा और कल राजा बन जाऊंगा, लेकिन मीर मीरान की हो गई मृत्यु, जिसके बाद लड़ाई शुरू हुई कि अगला नवाब कौन बनेगा, क्योंकि मीर कासिम जो है वो सन इन लॉ था मीर जाफर का, ठीक है, मीर कासिम जो है सन इन लॉ था मीर जाफर का, दामाद था। अब ये बोला कि भैया मैं जो है दामाद हूँ, सन इन लॉ हूँ, तो मैं बनूंगा। लेकिन मीरान का बेटा भी था, मीरान का बेटा बोला भैया मेरे पापा ने कत्ल किया था, मेरे पापा के खून से रंगा हुआ है ये तख्त, इस खून से रंगे हुए तख्त के ऊपर अगर कोई बैठेगा तो वो मैं बैठूंगा, क्योंकि मेरे अंदर, मेरे रगों में मीरान का खून दौड़ रहा है, वही मीरान जिसने मर्डर किया था, जिसने मारा था सिराजुद्दौला को।
अब मीरान का बेटा बोला बेटा, फिर इसको जो है चुप करा दिया अंग्रेजों ने। बोला अंग्रेज भी भारत में रहते रहते भारतीय हो गए थे, वो भी समझ गए थे कि दामाद का क्या मतलब होता है। अंग्रेजों ने लगाया एक चांटा, बोला चुप हो जा, तू बेटा है, बेटे की तरह रह, दामाद मत बन, दामाद ही दामाद बनेगा। इसका मतलब अगला राजा कौन बनेगा? मीर कासिम। ठीक है, लेकिन कई कई दामाद होते हैं जो होते तो दामाद हैं पर होते बड़े समझदार हैं। ऐसे लड़के बहुत कम मिलते हैं, है ना, लड़कियों को पता होगा ये बात। कुछ कुछ ऐसे होते हैं ना कि होते तो सन इन लॉ हैं, होते हैं दामाद, लेकिन ना रौब नहीं झाड़ते हैं, बड़े समझदार से होते हैं, बोलते नहीं, डिसेंट कि नहीं नहीं मम्मी जी पापा जी आप मेरे हो, ये मेरा घर है, मैं आपका अपना हूँ, कोई मदद चाहिए तो मुझे बताओ, मैं आपको प्रोटेक्ट करूँगा, ठीक है, मैं आपके बेटे जैसा हूँ, दामाद नहीं हूँ, मैं आपका बेटा हूँ, मैं आपको प्रोटेक्ट करूँगा, मैं आपको हेल्प करूँगा। हैं, ऐसे भी होते हैं एक दो, बहुत कम, बहुत रेयर, इनकी प्रजाति बहुत कम पाई जाती है। ठीक है, आज तक, आजकल ये एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, लेकिन इनकी प्रजाति अभी भी है। तो ऐसे ही थे ये मीर कासिम जो है, हैं तो दामाद, पर ये रौब वाले नहीं है। इन्होंने सोचा कि यार पता है क्या, बहुत हो गया, बंगाल में ना बहुत गंद मचा दी इन लोगों ने, अब इन अंग्रेजों को यूज करूंगा, नवाब बनूंगा, इनके साथ ट्रीटी करूंगा, दोस्ती करूंगा, लेकिन इनसे दूर रहूंगा, क्योंकि ये लोग बहुत गलत काम करते हैं और मुझे मेरे बंगाल को बचाना है, क्योंकि भैया मैं बंगाल का दामाद नहीं बल्कि इसका बेटा हूँ, मैं इसको प्रोटेक्ट करूंगा, मैं इसको हेल्प करूंगा, मैं इसको आगे लेकर के जाऊंगा, ठीक है, और अंग्रेजों को भी यहाँ से एक दिन निकालूंगा, कुछ भी हो जाए। इसने अपना मन पक्का किया हुआ था, ठीक है जी। अब इसने जो है मन अपना पक्का किया हुआ है। अब जब मन पक्का किया हुआ है तो इस बंदे ने क्या बोला, सबसे पहले जब इसने बोला कि मुझे बनना है नवाब, तो उस समय में वंशी स्टार्ट थे जो कि नए नए गवर्नर कैलकाटा के बने थे। इन्होंने बोला ठीक है, इन्होंने बोला मीर कासिम जो है अच्छा है, काम करने में ठीक ठाक लग रहा है, इसको रख लो। ट्रीटी साइन की, बोले कि मीर कासिम तुम दामाद हो, तुमको हम नवाब बना रहे हैं, तुम हमारे साथ एक संधि करो 1760 में। ये संधि करो कि एक तो तुम जो है व्यापार जो भी करोगे उसका शेयर हमको दोगे, दूसरी बात मेरा दोस्त तेरा दोस्त, तेरा दुश्मन मेरा दुश्मन, मेरा दुश्मन तेरा दुश्मन, मतलब कोई मेरे ऊपर अटैक करेगा तो तू उसको रोकेगा क्योंकि मैं तुझे नवाब बना रहा हूँ। तो इसने बोला कि ठीक है भैया, दोस्ती करेंगे और दोस्ती को कभी तोड़ेंगे नहीं। मीर कासिम ने क्या किया, कंपनी को बुर्दावान, मिदनापुर और चिट्टागोंग के डिस्ट्रिक्ट दे दिए, ठीक है, बोला कि ये सब आपका है, यहाँ पर आप रहो, व्यापार करो, ये सब आपका है, ये सब मैं आपको सीड करता हूँ। और चूना जो होता है ना, चूना पान पे लगाते हैं, चूने का जो ट्रेड होता था वो बहुत ज्यादा होता था।
तो सिलहट से ये लोग चूने का ट्रेड करते थे। इन्होंने कहा कि तुम्हें आधा शेयर भी दे दूंगा चूने के ट्रेड का। फिर मीर कासिम ने बोला कि मैं पुराना जो भी पैसा अभी तक दिया नहीं है कंपनी को, ठीक है, मेरे ससुर जी ने, ससुर जी का पूरा बकाया तुम्हें वापस लौटाऊंगा। होता है दमाद है, अच्छा दमाद है, मतलब ससुर जी का लोन भी चुकाएगा। बोल रहा है कि ससुर जी ने लोन लिया था, तुम्हारे ससुर जी ने जो है जो भी पैसा लिया था वो सारा पैसा मैं तुमको लौटाऊंगा, तुम टेंशन मत लो, तुम परेशान मत हो, तुम ऐसा मत सोचो कि तुम्हें नहीं मिलेगा, कोई बात नहीं। मीर जाफर ने जो ड्यू छूट गया था, जो पैसा छूट गया था वो वापस करूंगा। दूसरा, मीर कासिम ने बोला कि भैया मैं तुम्हें जो है फाइव लाख रुपीस, ठीक है, फाइव लाख रुपीस दे रहा हूँ। फाइव लाख रुपीस क्यों? क्योंकि देखो बहुत लड़ाइयाँ हुई तुम्हारी साउथ इंडिया में, तुम भी परेशान हो गए हो, खाओ पियो ऐश करो, टेंशन मत लो, हम लोग दोस्त हैं। दोस्ती कर ली मीर कासिम ने, दोस्ती करना चाह रहा है, ये धोखा देने के चक्कर में नहीं है। जो मीर जाफर का काम था ना वो ये नहीं कर रहा, ये सोच रहा है कि मैं ना इनको ना थोड़ा सा पहले दोस्त बनाऊंगा, थोड़ा सा इनको अपने पास खींच लूंगा, उसके बाद ऐसा मारूंगा कि ये सीधा भाग जाएंगे भारत से। इस बंदे की इंटेंशन बहुत अच्छी थी, ठीक है, इसकी ना इंटेंशन बहुत अच्छी थी, अच्छी इंटेंशन वाला इंसान था, इसने बहुत अच्छी प्लानिंग भी की। बस दिक्कत ये थी कि ना इसके साथ जो प्लानिंग करने वाले लोग आए ना, अवध के जो नवाब आए और आपके जो शाह आलम टू आए मुगल एम्परर, उनके पावर में कमी थी, इनमें ना आपस में कमी, बहुत बहुत ब्रेवरी, बहुत अच्छे से, बहुत जो है ना कह सकते हो आप कि बहादुरी से लड़ते लड़ते ये इंसान मरा है। वेल कंटेस्टेड बैटल थी बैटल ऑफ बक्सर, ऐसी वैसी बैटल नहीं थी। 1764 में जो बैटल ऑफ बक्सर हुई है वो रियल में बैटल हुई है, उसको आप बैटल ऑफ प्लासी के जैसा मत समझना। बैटल ऑफ प्लासी में तो लड़ाई हुई नहीं, बैटल ऑफ बक्सर में जो मेन लड़ाई हुई है वो बहुत ही वेल कंटेस्टेड बैटल थी। अंग्रेजों की रूह कांप गई थी इस आदमी से कि भैया क्या कर रहा है ये मीर कासिम। मीर कासिम ने बोला कि मैं जो है मानता हूँ कि तुम्हारे दुश्मन जो है, तुम्हारे जो दुश्मन है वो मेरे भी दुश्मन है, और मैं अपने दोस्त जो है तुम्हारे दोस्त एक ही हैं, हम लोग एक साथ हैं, भाई भाई हैं, और हम जो है तुम्हें कहेंगे कि तुम जो है चाहो तो यहाँ पर व्यापार करो, लेकिन सेटल मत होना। अंग्रेजों को पहले ही बोल दिया ना तुम मेरे एरिया में सेटल होगे ना हम तुम्हारे एरिया में सेटल होंगे, ठीक है। हमारे व्यापारी, हमारे टीनेंट, हमारे किराएदार तुम्हारे एरिया में नहीं घुसेंगे, तुम्हारे किराएदार तुम्हारे व्यापारी हमारे एरिया में नहीं घुसेंगे। लेकिन ये सारी चीज़ों के बाद जो है सारी चीज़ें क्लियर हो गई, दोस्ती हो गई। मीर जाफर ने बोला चलो ठीक है ससुर जी, ठीक है, अब जिद छोड़ो, मान भी जाओ। तो ये मान गए और बोले कि चलो ठीक है मैं जा रहा हूँ, मैं डिसाइड करता हूँ कि अब मैं जो है गद्दी छोड़ रहा हूँ, मेरी गद्दी आगे मीर कासिम संभालेगा। मीर कासिम जो है गद्दी संभालने लग गए, अगले नवाब बन गए। और जो है इसके बाद मीर जाफर ने बोला कि ठीक है जी ससुर जी अब जिद छोड़ो, मान भी जाओ मेरी बात, लेकिन बात तो मान गए लेकिन पेंशन तो दो, हैं हम भी पुराने नवाब थे भाई, ऐसे थोड़ी ना पैसे थोड़ा पैसे वैसे चाहिए, पैसे नहीं छोड़ते।
इंडियन है हम, कितना पैसा चाहिए? पंद्रह सौ रुपये पर एनम फिक्स कर दिया गया कि तुम्हें पंद्रह सौ रुपये पर एनम मिल जाएंगे, अब चुप हो जा, बिल्कुल मुंह मत खोलियो और शांति से काम करने दे। मीर जाफर ने बोला ठीक है भैया कोई बात नहीं, पंद्रह सौ रुपये मिल रहे हैं और क्या चाहिए। उस समय पंद्रह सौ रुपये का मतलब समझ लो पंद्रह करोड़ रुपए, आज के हिसाब से समझ लो पंद्रह करोड़ रुपए, पंद्रह करोड़ रुपए किसी को दे दोगे वो शांत हो जाएगा, शांत हो गया बंदा। उसके बाद मीर कासिम ने जो है ट्रीटी कर ली थी। तो मीर कासिम ने जब ट्रीटी कर ली 1760 में, दोस्ती कर ली, दोस्ती करने के बाद वंशी स्टार जो नए गवर्नर थे उनके साथ दोस्ती हो गई। उसके बाद इसने प्लान बनाया, अंग्रेजों को निकालना है तो क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले क्या चाहिए बताओ? किसी से लड़ने के लिए दो चीजें आपको चाहिए, क्या? एक तो सेना चाहिए, अच्छी सेना, बहुत बढ़िया तरीके से ट्रेनिंग देनी पड़ेगी उसको। दूसरा बम बारूद चाहिए। इन्होंने बोला अगर मैं बंगाल में बैठ करके या कैलकाटा में बैठ करके बम बारूद की फैक्ट्री डालूंगा तब तो अंग्रेजों को पता चल जाएगा कि भैया ये क्या कर रहे हो। तो एक काम करता हूँ, मैं थोड़ा सा दूर चला जाता हूँ, मुंगेर। ये चले गए कहाँ? मुंगेर। मुंगेर चले गए। यहाँ पे मेरा भी जन्म हुआ था मुंगेर में, है ना। आजकल तो ये पूरा कट्टों का क्षेत्र बन चुका है, चलो खैर कुछ भी हो। यहाँ पर जो है चले गए। इन्होंने बोला यहाँ पे फैक्ट्री खोलूंगा, यहाँ पे बनाऊंगा बम बारूद मस्त, आर्म्स एंड एम्यूनेशंस की फैक्ट्री, ठीक है, आर्म्स एंड एम्यूनेशंस की फैक्ट्री खोलूंगा और बम बारूद बनाऊंगा मस्त एकदम, ऐसा हथियार बनाऊंगा सारों को उड़ा दूंगा। ये बेचारे जब बम बारूद बना रहे थे, ठीक है, गन्स बना रहे हैं, फैक्ट्री खोल रखे हैं, तो अंग्रेजों को पता चल गया। अंग्रेजों ने बोला भैया ये क्या कर रहे हो तुम मुंगेर में? पहले तो तुमने अपनी कैपिटल मुंगेर में शिफ्ट कर ली, तुम बंगाल से आ गए मुंगेर में, ऊपर से ये क्या कर रहे हो, ये क्या बना रहे हो? तो मीर कासिम बोले कुछ नहीं, हम तो दिवाली के पटाखे बना रहे हैं, हम तो कुछ नहीं बना रहे, हम आतिशबाजी करेंगे, हमारे राम भगवान वापस आए हैं, हम तो हम तो कुछ नहीं कर रहे, कुछ नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं है। अंग्रेजों ने बोला हाँ अच्छा, हमसे पंगा, तुमने क्या सोच रखा है, हम बेवकूफ हैं, ऐसे तो नहीं बात चलेगी, अब तो लड़ाई होगी, अब तो वॉर होगी। उसके बाद इनकी भी लड़ाई शुरू हो गई, ठीक है। अब देखो इस लड़ाई की क्या है, स्टेप बाय स्टेप समझो। मीर कासिम जो है भैया ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एबलेस्ट सक्सेसर है अलीवर्दी खान के। मीर कासिम ने जो है सबसे पहले कैपिटल शिफ्ट की, क्योंकि जो बेवकूफ लोग हैं उनसे दूर रहना चाहिए। तो मुर्शिदाबाद से ये आ गए मुंगेर, बिहार आ गए। बोला कि भैया बिहार में अपने घर जैसा लगता है, यहाँ पे रहेंगे आराम से, प्यार से खाएंगे पिएंगे लिट्टी चोखा और बम बारूद बनाएंगे। अब ये लिट्टी चोखा खा रहे थे, बम बारूद बना रहे थे, सेफ डिस्टेंस में बैठे हुए थे, कंपनी से दूर, कैलकाटा से दूर, ठीक है, बेवकूफ़ लोगों से दूर, और खुश अपना काम कर रहे हैं। इन्होंने सोचा कि अब जो है मैं रीऑर्गेनाइज करूंगा अपनी ब्यूरोक्रेसी को।
नौकरशाही, ब्यूरोक्रेसी, ये जो आईएएस ऑफिसर्स हैं सब नौकर हैं, ब्यूरोक्रेट। ब्यूरोक्रेट का मतलब क्या है कि भाई जो सरकार है उसका नौकर, सरकारी नौकर, मतलब मेरे साथ काम करने की अच्छी टीम होनी चाहिए, मेरे साथ ऐसे ब्यूरोक्रेट्स होने चाहिए, वेल ट्रेंड ऑफिसर्स, जो कि भैया एक नज़र में अंग्रेजों को ख़त्म कर दें। और तो और मेरी सेना ऐसी होनी चाहिए जो मेरे हिसाब से काम करेगी, मेरे नाम के मेरे काम के ऑफिसर्स मेरे हिसाब से चलेंगे, मेरी अच्छी नई रीमॉडलिंग आर्मी, ठीक है, मतलब रीमॉडलिंग करने मतलब नए तरीके से उसको आर्मी को रखना, सारा नया रिक्रूटमेंट करवाया स्किल्स और एफिशिएंसी के बेसिस पर, ठीक है, कोई बेटा कोई दामाद कुछ नहीं चलेगा, जिसकी स्किल है जिसकी एफिशिएंसी है वो आगे बढ़ेगा, उसको लेकर के आ गए, पूरी टीम बना ली। लेकिन इसके बारे में अंग्रेजों को पता चल गया। हुआ क्या देखो, एक जो चीज़ है, राम नारायण नाम का बंदा था, वो गाना सुना ना आपने, राम नारायण बाजा बजाता, यही था वो राम नारायण। इसी के बाजा बजाने की वजह से पूरा कांड हुआ है, ठीक है। राम नारायण बाजा बजाता, उसकी अगली लाइन पता है क्या है? बड़ी फनी सी लाइन है, सुनी होगी आपने कहीं, हु विल टेल मी, बताओ। पुराने ज़माने की जो वो गाने वाने होते थे ना, उसमें बड़े अच्छी अच्छी लाइंस आती थी। तो राम नारायण जो है ये बाजा बजाता है और ठुमका लगाता है। ये था अकाउंटेंट। अकाउंटेंट का काम होता है हिसाब किताब रखना और राजा को हिसाब किताब बताना। नवाब बोलते थे कि भैया हिसाब दो, हिसाब दो, क्या कर रहे हो तुम। ये डिप्टी गवर्नर थे बिहार के, इनको बोला कि तुम जो है हिसाब रखते हो लेकिन तुम हिसाब देते नहीं हो। नवाब ने बहुत बार बोला। नवाब एक तो बिहार में बैठे हुए हैं, हम्म, मुर्शिदाबाद से मुंगेर आ गए, बिहार में बैठे हुए हैं, और बिहार के जो डिप्टी गवर्नर हैं उनको बोल भी रहे हैं कि तुम जो है मुझे अकाउंट दो, क्या है तुम्हारा खाता, दिखाओ। खाता दिखाता नहीं था राम नारायण। इस बात से मीर कासिम बहुत गुस्सा हुए। उन्होंने बोला यार मेरी अथॉरिटी, मेरी पावर कुछ है कि नहीं है, है मजाक बना रखा है यार, तुमसे बार बार मांग रहे, तुम दे नहीं रहे हो। क्यों नहीं दे रहे हो? क्योंकि इंग्लिश जो ऑफिशियल्स थे पटना में वो इनको हेल्प कर रहे थे, पटना से बैकिंग आई हुई थी। तो ये जो है समझ गए, जो मीर कासिम है वो समझ गए, वो समझदार आदमी था, समझ गया कि यार ये गलती है। ऊपर से कंपनी दस्तक का भी मिसयूज कर रही है, ट्रेड परमिट का भी मिसयूज कर रही है, पेमेंट नहीं दे रही है, जो भी टाइम है ड्यूटीज हैं वो तो आपको देनी पड़ेगी ना उस हिसाब से जो भी टैक्स बनता है। ऊपर से टेंशन बहुत ज़्यादा बढ़ रही है नवाब और अंग्रेज़ों के बीच में। नवाबों को फैक्ट्री का भी पता, नवाब का जो फैक्ट्री थी उसकी, उसका भी पता अंग्रेज़ों को चल चुका था। तो अब इस टसल के बीच में आखिर लड़ाई शुरू हुई। अंग्रेजों ने बोला ये क्या फैक्ट्री बना रहे हो? मीर कासिम ने बोला नहीं हम तो बम बारूद बना रहे हैं। इन्होंने बोला नहीं ऐसे कैसे, हम तो लड़ाई करेंगे। 1763 में लड़ाई हो गई और लड़ाई के बाद अंग्रेजों ने कटवाहा, मुर्शिदाबाद और गिरिया का इलाका जीत लिया, ठीक है। और उसके बाद ये सूटी और मुंगेर को भी जीत गए। सूटी, मुंगेर, गिरिया सब कुछ जीत लिया, ठीक है। आधा से ज़्यादा बिहार जीत लिया, मुंगेर जीत लिया मतलब बिहार जीत लिया समझ लो।
क्यों? मुंगेर जीत लिया मतलब बिहार जीत लिया, क्योंकि मुंगेर कैपिटल थी ना, जीत लिया। अब मीर कासिम ने बोला ऐसे तो मैं नहीं रुकूंगा, मैं अवध के राजा से हेल्प मांगूंगा, अवध के नवाब से हेल्प मांगूंगा, और तो और मैं जो हमारे नए नवाब हैं मुगल एम्परर शाह आलम टू, उनसे भी मदद लूंगा। तो शुजाउद्दौला और शाह आलम टू एंड मीर कासिम, इन तीनों ने बनाई अपनी तिगड़ी, लव ट्रायंगल। और इस लव ट्रायंगल में प्रॉब्लम ये थी कि लव नहीं था, बस यही एक प्रॉब्लम थी और सब कुछ ठीक था। दिक्कत यह है कि ये तीनों तो आ गए, ठीक है। शाह आलम टू ने सोचा कि यार ये अच्छा मौका है रौब जमाने का, मैं मुगल बादशाह, मेरा बंगाल, मेरा हैदराबाद, मेरा अवध, ये अंग्रेज क्या है मेरे सामने, मैं दोबारा से जो है अपना परचम लहराऊंगा, दोबारा से मुगलों का शासन होगा, दोबारा बंगाल जो है हमारे साथ आ जाएगा, क्योंकि बंगाल ने, अवध ने और हैदराबाद ने साथ में इंडिपेंडेंस ली थी और ये मुगलों से थोड़ा सा अलग हो गए थे। तो अब अच्छा मौका लगा, शाह आलम टू को लगा यार मेरे पास मौका है, मौके पे चौका मारूंगा और एक साथ जो है रिकवर करूंगा बंगाल को और अंग्रेजों को भी हटा दूंगा। इस तरीके से कंबाइंड आर्मी आई, लेकिन ये कंबाइंड आर्मी हार गई, अंग्रेजों से ये हार गई। मेजर हेक्टर मुनरो थे इनके, ठीक है। और ये जो है लड़ाई हुई 22 अक्टूबर 1764 में, और इस लड़ाई में क्लोजली कंटेस्टेड बैटल, बहुत ब्रेवरी से मीर कासिम लड़े, लेकिन वो हार गए। और इसके बाद जो है पूरी तरीके से फाउंडेशन शुरू हो गई अंग्रेज़ों की। इस तरीके से भारत में डुअल गवर्नमेंट शुरू हुआ, डुअल गवर्नमेंट, ठीक है। इसमें क्या है कि शक्ल के लिए कोई और और अकल के लिए कोई और, ठीक है, दिखाने के कुछ और और किसी और दूसरे काम के लिए कुछ और। तो ऊपर से दिखावा करने के लिए एक पपेट नवाब बिठा दो, नाम का एक गवर्नर है बैठा हुआ है, और दूसरी तरफ जो है रियल जो काम कर रही है वो ईस्ट इंडिया कंपनी कर रही है। तो होता ये था कि रॉबर्ट क्लाइव ने बोला कि देखो भैया, मीर कासिम तो मारा गया, खैर मारे नहीं गए थे वो ना, मतलब चले गए थे वहां से, और फिर भटकते भटकते उनकी बड़ी मुश्किल से फिर जो है मौत हुई उनकी। बहुत पुरानी, मतलब उसके ऊपर भी कहानी है कि मीर कासिम का फिर क्या हुआ और आगे क्या हुआ, जंगलों में भटके वो इधर उधर, मतलब उनकी लाइफ तो खत्म हो गई। मीर कासिम एंड हो गया। रॉबर्ट क्लाइव ने बोला कि हाँ भैया तू बहुत राजा बन रहा था, है? आपने देखा है जब शादी होती है ना, तो शादी में आपने देखा होगा कि जब वरमाला के टाइम में दुल्हन आती है तो दुल्हन को बहुत कम लोग देखते हैं, ज्यादा लोग पता है किसको देखते हैं? बताओ, हु विल टेल मी, बताइए बताइए।
हाँ, यहाँ पे मैं देख रही हूँ पल्लवी है, एक पल्लवी बोल रहे हैं मैम मेरा नाम है पल्लवी मिश्रा, मैं रिंकू मैम अंकित सर की क्लास में आती हूँ, फर्स्ट टाइम मैं आपकी क्लास में आई हूँ। हाँ चलो फर्स्ट टाइम आ गए ना, तो भैया बस समझ लो नारियल फोड़ दिया आपने, बहुत बढ़िया काम कर लिया ज़िंदगी में, इतनी बड़ी क्लास में आ गए, और क्या चाहिए। मौका नहीं मिलता लोगों को लाइव क्लास में आने का, क्योंकि मैं बहुत कम लाइव क्लास लेती हूँ। मैराथन तो वैसे भी मेरे बहुत दिनों के बाद हुए हैं। हाँ तो बताओ। हाँ बिल्कुल सही कहा काजल, हाथी के दांत हैं जो खाने के कुछ और हैं और दिखाने के कुछ और हैं। तो मैंने एक सवाल पूछा था कि जैसे दुल्हन होती है, जब एंट्री होती है ना, ब्राइड एंट्री, तो ब्राइड को बहुत कम लोग देखते हैं। जैसे मान लो एंट्री हो रही है, ठीक है, और ब्राइड है, तो ब्राइड जब चल के आती है ना, ब्राइड ने इतना मेकअप में खर्चा किया, गहनों में खर्चा किया, लहंगे में खर्चा किया, उसको बहुत कम लोग देखते हैं। ज्यादा लोग पता हो किसको देखते हैं? हाँ देखो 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 देखो, ये देखो, सही है, ये होता है काम, ये होती है पढ़ाई। पढ़ाई का मतलब ही यही है, जब पढ़ाई आए समझ में, तो सबसे ज्यादा समझ में कौन आ रहा है, सबसे ज्यादा आधुनिक भारत के इतिहास के सबसे ज्यादा क्वेश्चन पता है कौन सॉल्व करके आएगा इस बार पेपर में? सबसे ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे बसंत नागपुरे, प्रतीक, कृष्णा। लड़कियों ने पहले आंसर नहीं दिया, लड़कों ने सबसे पहले आंसर दे दिया, है ना, समझ रहे हो ना? बस ठीक है, बहुत बढ़िया। मतलब दुल्हन के जब अगल बगल में उनकी सहेलियां उनको लेकर के आती है ना, उनकी सहेलियों को लोग ज्यादा देखते हैं। दुल्हन को क्या है, दुल्हन का तो पत्ता कट गया भैया, दुल्हन का तो पत्ता कट गया, मीर कासिम तो चला गया, मीर कासिम तो चला गया, मीर कासिम के बाद बचा कौन? अवध के राजा और शाह आलम, शुजाउद्दौला और शाह आलम। और बेटा तुम ज्यादा हीरो बन रहे थे, हैं, तुम लड़ने आए थे, तुम हमारे खिलाफ लड़ने आए थे, अब बताओ। शुजाउद्दौला ने बोला भैया मैं तो कुछ नहीं, मेरे को बोला मैं आ गया, मेरे को नहीं पता, मैंने सोचा मैं देख लूंगा क्या है, मुझे नहीं मालूम। ये तो भैया पहले ही ढेर हो गए। इन्होंने बोला क्या करना है आप बताओ, आप जो बोलोगे मैं आपकी सारी बात मानूंगा। तो अंग्रेजों ने बोला अभी तो हमें कुछ नहीं चाहिए, तुम थोड़ा पैसा दे दो और शांति से चुपचाप से साइड में बैठ जाओ, जब तुमको बुलाएंगे तब तुम आ जाना, तुम बन जाओ अभी बफर स्टेट। बफर का मतलब समझ रहे हो? बफर का मतलब होता है एक्स्ट्रा माल, बाद में देखेंगे इसका क्या करना है, एक्स्ट्रा रखा हुआ है बस साइड में रख के छोड़ दिया। तो शुजाउद्दौला ने सरेंडर कर दिया, इलाहाबाद और कारा दोनों इलाके जो है दे दिए शाह आलम टू को। क्यों? इसलिए नहीं कि शाह आलम टू से प्रेम था अंग्रेजों को कि भैया तू जो है हमें अच्छी लगी, तू दुल्हन के साथ आ रही थी, ऐसा कुछ नहीं है, कोई अच्छी अच्छी नहीं लगी है, कुछ नहीं है। इसको इसीलिए दे दिया ताकि यहाँ पे पेंशन लेगा और बैठा रहेगा चुपचाप से इलाहाबाद में जा करके। इलाहाबाद में रहोगे और वहां पे हमारी प्रोटेक्शन में रहोगे, हम तुम पे नजर रखेंगे, तुम मेरी कंपनी की प्रोटेक्शन में रहोगे। इसीलिए कहा कि तुम भैया सबसे पहले तो अवध के जो नवाब हैं इलाहाबाद और कारा दे देंगे शाह आलम टू को।
और 50 लाख रुपए अंग्रेजों को देंगे वॉर इंडेमनिटी। लड़ाई करते हो ना, ज्यादा लड़ने का शौक है, लड़ाई करोगे तो भैया लड़ाई करोगे, धोखा दोगे तो धोखा दोगे तो पैसा देना पड़ेगा, पैसा दो। अच्छा, उसके बाद बलवंत सिंह जो कि बनारस के जमींदार थे, ये अंग्रेजों के बहुत प्रिय थे। अंग्रेजों ने बोला हाँ यार इसकी ड्रेस मुझे पसंद आ गई, इसको रखूंगा मैं, फुल पोजीशन। उसको कहा कि भैया तुम जो है ना, तुम अपने बनारस में बने रहो, तुम्हारी पूरी पोजीशन है, और कोई तुमको अगर बोले कुछ तो तुम हमें बताना। बलवंत सिंह बहुत खुश। बाद में ये बलवंत सिंह इनके लिए काम आएगा। और इसके बाद एक फरमान इशू करवाया। ये अंग्रेज जो है ना, ये अपना काम खुद ही करवाते थे। ये मतलब बोलते नहीं थे कि हमें ये चाहिए, ये बोलते थे कि ये हमें जो चाहिए ये तुम दो कि तुम चाहते हो कि हम ये तुमसे ले लें, समझ रहे हो? ये हमें चाहिए ऐसा लगना नहीं चाहिए दुनिया को कि ये हमें चाहिए, ऐसा लगना चाहिए कि तुम ये हमें देना चाहते हो और इसलिए हम ले रहे हैं। तो तुम हमें ये देना चाहते हो, तुम चाहते हो कि भारत तुम हमें देना चाहते हो, तो भारत हमें दे दो। बंगाल से शुरुआत करो, बंगाल, बिहार और उड़ीसा के दीवानी राइट्स दे दो। दीवानी राइट समझ रहे हो क्या होता है? दीवानी, वो वाली दीवानी जो नहीं है जो दीवानी आप सोच रहे हो, ये वो वाली दीवानी नहीं है, ये दीवानी है दीवानी जो दीवाना बना दे, मतलब निजामत फंक्शंस और सिविल राइट्स, ठीक है, न्यायिक अधिकार और जो जुडिशियल अधिकार होते हैं। तो पूरी तरीके से न्यायिक अधिकार भी इनको मिल गए, जुडिशियल फंक्शंस भी इनको मिल गए, और जो सिविल जो फंक्शंस होते हैं, जो भाई वहाँ की जनता को कैसे चलाना है, कैसे टैक्स लेना है, क्या करना है, वो सब, तो पूरे दीवानी राइट्स इनको मिल गए। और कहा कि भैया ये जो है ये तो हो ही गया, इसके अलावा तुम्हें जो है 26 लाख रुपए की एनुअल पेमेंट करनी पड़ेगी, क्योंकि तुम्हारे पास बहुत पैसा, तुम मुगल हो, मुगलों ने बहुत पैसा रखा हुआ है, तुम्हारे पास बहुत जो है सोना चांदी बहुत है, तुम 26 लाख रुपए दोगे। और फिर ये कहा कि 53 लाख जो है, ठीक है, 53 लाख जो है ये कंपनी को जो है इन रिटर्न देंगे फॉर द निजामत फंक्शन, मतलब कंपनी इनके लिए निजामत फंक्शन कर रही है, बेसिकली इनके लिए सारा का सारा military, defence, police, administration, justice सब कुछ देख रही है। तो भाई 53 लाख रुपए का खर्चा आएगा, तो तुम हमारा खर्चा भी निकालोगे। तो एक तो तुम हमें वॉर इंडेमनिटी दे रहे हो, ऊपर से तुम हमारा खर्चा निकाल रहे हो। तो फरमान दो, बंगाल, बिहार और उड़ीसा के जो है तुम्हारे दीवानी राइट्स जो है कंपनी को मिल गए हैं, और इसके बदले में जो है हम 26 लाख रुपए की जो पेमेंट है, एनुअल पेमेंट, वो भी ले रहे हैं, और इसके अलावा जो खर्चा आएगा निजामत फंक्शंस का, उस खर्चे को उठाने के लिए भी तुम्हें पैसा देना पड़ेगा। पैसा ले लिया, इलाहाबाद की ट्रीटी हो गई। रॉबर्ट क्लाइव जो है वो चाहते थे कि अभी हम अवध को एनेक्स नहीं करेंगे, इसको बफर बना के रखेंगे, क्योंकि अभी अवध में ना प्रॉब्लम बहुत चल रही है। ऊपर से जो है मराठास का दबदबा था, तो मराठास का भी थोड़ा सा ये लोग ना अभी मराठास के साथ ना ये लोग लड़ना नहीं चाहते थे। बताओ क्यों?
क्यों नहीं लड़ना चाहते थे? आप जानते हो कि ये इंसान मेरा दुश्मन है, आप जानते हो कि इसको मुझे हराना है, लेकिन कई बार आप लड़ाई को टाल देते हो। क्यों टाल देते हो? आप सही मौके का वेट करते हो। आप देखते हो कि यार ये तो मेरा दुश्मन है, पर इससे भी बड़ा दुश्मन अभी है जो है मैसूर, और उसको हराने के लिए मुझे मराठास की हेल्प लगेगी। तो अभी मैं मराठास से दुश्मनी नहीं मोल लेना चाहता, क्योंकि ये जो मराठास है ना, ये भी अवध में बहुत घुसते रहते थे। ऊपर से मराठास की लड़ाई जो थर्ड बैटल ऑफ पानीपत आप देखते हो ना, उसमें आप देखते हो कि अहमद शाह अब्दाली से होती है। तो अहमद शाह अब्दाली जो है ये अफगानी जो है, अफगानिस्तान को पूरा कैप्चर किया हुआ था, जो दुरानी एम्पायर है उसको पूरा कैप्चर किया हुआ था अफगानिस्तान में। तो कहीं ना कहीं एक तो अफगानियों का जोर है, ऊपर से मराठास की लड़ाई वहां चल रही है। तो अभी अंग्रेजों ने बोला कि मराठास को साइड करो, क्योंकि अभी हमें उनसे लड़ना ही नहीं है, इसीलिए इसको बफर बना दो। तो इन्होंने बोला कि हम जो है हम इसको अपने रूल में नहीं रखेंगे, हम इसको बस प्रोटेक्ट करेंगे, हम इसको जो है देखेंगे कि क्या हो रहा है, क्योंकि अभी हमने अगर इसको अभी अगर हमारे रूल में ये आ गया तो हमें अफगानियों से भी लड़ना पड़ेगा और मराठा से भी लड़ना पड़ेगा। इसीलिए अभी इसके साथ ट्रीटी करके इसको शांति से साइड में बिठा करके कहा कि तुम जो है हमारे साथ बगल में बैठे रहो और बस हम तुम्हें देखेंगे कि भाई क्या होगा। ये एक प्रैक्टिकल तरीके से इन्होंने काम किया और इन्होंने जो है खुद राजा को, शाह आलम टू को एक रबड़ स्टैम्प बना दिया। शाह आलम टू क्या करेंगे, चुपचाप से हर जगह पर जो है एक रबड़ स्टैम्प की तरह मोहर लगा देंगे कि हाँ ये मुगलों का कहना है कि ये चीज़ इनको दे दी जाए, ये मुगलों का कहना है कि ये चीज़ इनको दे दी जाए, ये मुगलों का कहना है कि ये चीज़ ऐसी है। तो उनको यूज़ किया गया। राजा के नाम पर ये लोग व्यापार करेंगे, काम करेंगे, प्रॉफिट कमाएंगे, जो भी करेंगे लोगों को लगेगा कि भाई कर रहे हैं शाह आलम टू, उनका नाम है, उनका रबर स्टैम्प लगा हुआ है, लेकिन काम कौन कर रहा है, क्लाइव। क्लाइव ने इस तरीके से अरेंजमेंट कर लिया। इसके अलावा राजा से बोला कि तुम फरमान दो कि अब कंपनी के पास पूरे अधिकार हैं कि हम यहाँ पे अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटीज करेंगे। और उसके बाद फिर जब ये आ गए बंगाल में तो ये बोले कि कौन सा नवाब, हम हैं नवाब, नवाब्स मतलब नवाब का ही एंग्लिसाइज्ड वर्जन, उसको बोलोगे ना एक्सेंट में तो नवाब सुनाई देता है। तो मीर कासिम ने क्या बोला कि ठीक है भैया, अब तो भैया हम निकल गए, तो ये चले गए यहाँ से, इनको हटा दिया गया। और उसके बाद इनकी पूरी ज़िंदगी बहुत मिजरी में गई। 1777 में इनकी एक होमलेस वॉन्डरर के रूप में मृत्यु हो गई, है ना। अच्छे लोगों के साथ बहुत बुरा हुआ। तो ऐसा जो है हो गया। और उसके बाद जो है हम ये देखते हैं कि पूरी तरीके से रॉबर्ट क्लाइव जो है अब आ गए और ये बन गए नवाब। डुअल गवर्नमेंट ऑफ बंगाल शुरू किया। और रॉबर्ट क्लाइव ने जो dual government of Bengal start किया, इसके अंतर्गत इन्होंने ये कहा कि ये रूल ऑफ टू है, इसको बाद में वॉरेन हास्टिंग ने खत्म कर दिया था 1772 में। वॉरेन हास्टिंग ने बोला कि ये सब नहीं चलेगा, इसमें कंफ्यूजन होती है, इसमें मैनेजमेंट अच्छा नहीं होता, क्योंकि इन्होंने बाद में जो है ना अपना चार्टर एक्ट जो है इशू करना शुरू किया था। तो उसमें होता ये था कि ये लोग जो है अपने हिसाब से चार्टर इशू करते थे ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए। तो उसमें पिट्स इंडिया एक्ट भी आया, उसमें जो है अलग अलग ये चार्टर्स लाते रहते थे, जिसमें आप मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म पढ़ते हो, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म पढ़ते हो। तो इसमें होता ये था कि ये लोग ना ये समझ रहे थे ये कंफ्यूजिंग है। कंफ्यूजिंग क्यों है देखो, क्योंकि दो चीज़ों के हिसाब से रूल चल रहा है। एक तो ये है कि भाई कंपनी है, कंपनी का अपना गवर्नर है जो नाम के लिए जो है आ, सारी चीज़ों को खुद चला रहा है, लेकिन नाम के लिए एक नवाब है जो पपेट नवाब है। तो बंगाल में क्या होता था कि इनमें क्या होता था, कंपनी और नवाब दोनों मिलकर के काम करते थे। मतलब इनके जो दीवानी राइट्स हैं वो ऐसा लगता था कि नवाब कर रहा है, पर वो नवाब का सिर्फ नाम होता था। तो जैसे किसी से टैक्स लेने का काम हो गया, पुलिस का काम हो गया, जुडिशरी का काम हो गया, ठीक है, सारी चीज़ें हो गई, ये सारा कंट्रोल जो है वो कंपनी के हाथ में होता था। तो कंपनी क्या करती थी, अपने सारे काम को करने के लिए ऐसे ही जो है एक बंदे को सूबेदार के रूप में नियुक्त करती थी, जिसका नाम था डिप्टी सूबेदार। इससे ऊपर कोई भी नहीं जाएगा। एक डिप्टी सूबेदार होगा जो कंपनी के लिए सारे दीवानी फंक्शंस करेगा, सारे काम करेगा, और कंपनी जो है ये सारे दीवानी फंक्शंस लेती रहेगी, क्योंकि इनको जो है एम्परर ने खुद बोला है। और निजामत फंक्शन जो होते हैं वो बंगाल जो है सूबेदार के सूबेदार के जो बंगाल हैं वो संभालेंगे कंपनी के लिए, और डिप्टी सूबेदार ही सारी चीज़ों को देखेंगे, ठीक है। अब जो है ये है सूबेदार जो रियल सारा काम कर रहे हैं, रियल पावर इनके हाथ में है, लेकिन एक पपेट नवाब को बिठा करके रखेंगे साइड में, जिसके द्वारा, जिसके नाम पर स्टैंप लगेगा बस, और कुछ नहीं। तो इस तरीके से इन्होंने कर लिया। तो इसमें क्या हो रहा है कि भाई ये लोग दीवानी काम भी कर रहे हैं और निजामत काम भी कर रहे हैं। दीवानी राइट्स भी है इनके पास और निजामत राइट्स भी इनके पास है, सारे राइट्स इनके पास है, सारा कंट्रोल इनके पास है। नवाब का सिर्फ नाम है, एक झूठ, एक दिखावा और कुछ भी नहीं। इसके बाद फिर जो है जब बंगाल में इन्होंने इस तरीके से जीत हासिल कर ली, तो अब इनकी जो अगला टारगेट था वो था मैसूर। अब मैसूर में इन लोगों ने जो है अपनी लड़ाई को आगे बढ़ाना शुरू किया, जहां हैदर अली और टीपू सुल्तान थे। अच्छा, हैदर अली ना पहले ही जानते थे कि अंग्रेज जो हैं जब मुझे हराने आएंगे तो वो मेरे पड़ोसियों से मदद लेंगे। तो मराठास और हैदराबाद से मदद लेने के लिए जब अंग्रेज गए तो पता है आपको क्या हुआ, हैदर अली ने पहले ही उनसे दोस्ती कर ली। मराठास को बोला कि तुम न्यूट्रल हो जाना, लड़ना मत, और निज़ाम को बोला कि तुमको भी मैं एरिया दूंगा नदर्न सरकार का, और तुमको जो है मैं बहुत फ़ायदा दूंगा, तुम पे अटैक नहीं करूंगा, तुम बस न्यूट्रल रहना, मेरे खिलाफ लड़ना मत, बाकी मैं संभाल लूंगा, अंग्रेज़ों को मैं हरा दूंगा। और अंग्रेज़ों को हरा भी दिया हैदर अली ने। फिर उनकी बाद में जब मृत्यु हुई तो टीपू सुल्तान ने इसको आगे बढ़ाया। तो आगे की स्टोरी में हम जानेंगे Anglo Mysore war, Anglo Maratha war, Anglo Afghan war, सारी जितनी भी आपकी एंग्लो वॉर्स हैं ये सारी कवर होगी with all the treaties in the next marathon. अगले संडे कवर करेंगे, ठीक है, यही टाइम रखेंगे दो तीन बजे का।
तो ये जो है इस तरीके से चलेगा हमारा, राइट। अब बताओ भाई यहाँ तक कोई डाउट है तो पूछ लो, कोई क्वेश्चन है तो पूछ लो। और याद रखना कि हमारी पेड क्लास में हम लोग बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से जो हमारी ज्योग्राफी है वो कवर कर रहे हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंगली। इसमें हम लोग जो है वाई डबल सिक्स ज़ीरो का कोड आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें होता क्या है कि आपको 75% डिस्काउंट मिल जाता है, डबल वैलिडिटी मिल जाती है। तो एक तो डिस्काउंट हो जाएगा, ऊपर से दो साल की वैलिडिटी, मतलब एक साल की फ़ीस में दो साल की वैलिडिटी, और कंप्लीट कोर्स फुल जीएस आपका कवर होगा, सी सैट आपका कवर होगा, प्रीलिम्स मेन सब कुछ पूरा डिटेल्ड है। और आपको इसके साथ टेस्ट सीरीज, नोट्स सब कुछ मिल रही है, लाइव क्लासेस हैं, क्लास अगर छूट जाए तो आप उसकी रिकॉर्डिंग भी देख सकते हो। So you can use this code Y double six zero. आप हमारी अड्डा की ऐप को डाउनलोड करें, adda247 IAS में आपको अगर जहाँ पे इस चैनल पर आप देख ही रहे हो तो आपको एक तरीके से यूट्यूब चैनल क्या है, आप इसको देख रहे हो, आप समझ रहे हो कि क्लासेस कैसी होती हैं, आप क्वालिटी को समझ रहे हो, लेकिन ऑर्गेनाइज्ड कंटेंट के लिए, ऑर्गेनाइज्ड स्टडी के लिए, टाइम बाउंड तरीके से ख़त्म करने के लिए, without any distraction, full focus के साथ पेड कोर्सेज की ज़रूरत होती है। और इसीलिए जो है आप क्या करें कि पहले तो अड्डा के ऐप को डाउनलोड कीजिए, उसमें फिर यूपीएससी सीएसई का कोर्स देखिए, यूपीएससी सीएसई में जाइए, वहाँ पे आपको जो है कोर्स देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यूपीएससी सीएसई में आप जाओगे तो वहाँ पे आपको अलग-अलग बैचेस मिलेंगे। वैसे मैं कहूँगी कि आप अच्छा है कि अगर आप महापैक ले लो, क्योंकि महापैक से क्या होता है ना कि आप सारी क्लासेस देख सकते हो, कुछ भी देख सकते हो, जो मर्जी वो देख सकते हो। तो आप महापैक ले लो और ये कोड जो है वाई डबल सिक्स ज़ीरो ये आप यूज़ करना, ठीक है। अगर आपको मेरी क्लास पसंद आई है, कुछ सीखने का मौका मिला, कुछ जानने का मौका मिला, तो आप ये कोड यूज़ कीजिए। और ऐसा नहीं है कि वाई डबल सिक्स ज़ीरो का ये कोड यूज़ करने से आप सिर्फ मेरी क्लासेस देख सकते हैं, अब बाकी सारे टीचर्स की क्लासेस भी देख सकते हैं। सभी की क्लासेस, सभी बैचेस आपके लिए एक्सेसिबल होंगे। क्लियर है? Okay, thank you so much for, okay, thank you so much guys, thank you so much for coming. बहुत ही अच्छा लगा आप सभी से मिलकर। और मैं यहाँ देख सकती हूँ कि हमारे कई सारे नए लर्नर्स भी ज्वाइन हुए हैं, तो बहुत ही अच्छा है। तो चलिए फिर आज की क्लास को हम यहीं एंड करते हैं। और फिर मैं देख सकती हूँ, हाँ, इसको दीवानी फौजदारी या दीवानी और निज़ामत दोनों बोल सकते हैं आप, ठीक है, कोई बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक, क्लियर है। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, ठीक है, प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें। आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching, see you in the next class, bye bye.